नमस्कार दोस्तों, myself Deepak Bhola, team physics CLC Sikar. तो बच्चों अपन DCM के आज इलेक्ट्रोस्टैटिक के पेपर को सॉल्व करेंगे। देखिए अपने आप जो एग्जाम दे रहे हैं DCM का, इसमें आधे से ज्यादा पेपर आपके निमट चुके हैं। टोटल 42 पेपर होने हैं, 22 तक अपन पहुंच चुके हैं। देखिए, और इसी प्रकार से मानता हूं आपके सारे पेपर अच्छे जा रहे होंगे, अच्छी तैयारी कर रहे होंगे। ठीक है, आगे भी इस तरह से कंटिन्यू आप बने रहिए, ठीक है, ताकि एग्जाम में आप अच्छे मार्क्स के साथ एक अच्छी रैंक के साथ सेलेक्ट हो। चलो आज अपन करते हैं सॉल्यूशन स्टार्ट। देखिए क्वेश्चन फर्स्ट ईयर आपकी स्क्रीन पर क्या कह रहा है, यहाँ पे टू पॉजिटिव चार्ज है, फोर क्यू एंड क्यू, इनके बीच में जो डिस्टेंस है एल डिस्टेंस है। ठीक है, हम चाहते हैं कि पूरा सिस्टम इक्विलिब्रियम में रहे, निकाय साम्यावस्था में रहे, तो क्यू को कहाँ रखें, ठीक है, आवेश क्यू का मान क्या होना चाहिए और उसकी वैल्यूज को कहाँ रखना है, ठीक है, तो ये हम बताना है। तो बच्चों यहाँ पे देखो फोर क्यू एंड क्यू, ये टू चार्ज पार्टिकल गिवन है। देखिए एक ये रहा, यहां से हम देख रहे हैं दो चार्ज पार्टिकल दिए हुए हैं, एक क्यू और एक फोर, एक फोर क्यू और एक क्यू। तो यहां से हम बनाते हैं डायग्राम। देखिए यहाँ पे इस तरह से ये दो पार्टिकल है, ठीक है, एक का मान तो है फोर क्यू, ठीक है, और एक है क्यू, एक फोर क्यू और एक क्यू है, ठीक है। इनके बीच में टोटल डिस्टेंस आपको दे रखी है एल, टोटल डिस्टेंस एल है। अब बेटा यहाँ पे देखो उसमें दोनों चार्ज लाइक चार्ज है, तो लाइक चार्ज है तो बैलेंस कंडीशन के लिए हमें थर्ड चार्ज कहाँ रखना पड़ेगा, इसके बीच में, ठीक है। तो यहाँ पे अपन रख दिया ये कैपिटल क्यू को, यहाँ कैपिटल क्यू आपने रख दिया, ठीक है। अब ये डिस्टेंस एक्स, ये डिस्टेंस एक्स क्या होगी, इसके लिए आपको फॉर्मूला पता ही है, डिस्टेंस एक्स जो निकालते हैं अपन, किसे निकाल रहे हैं, क्यू से, क्यू से अपन इसकी डिस्टेंस अपन फाइंड कर रहे हैं। तो डिस्टेंस जो होती है आर इज इक्वल टू, ठीक है, आर इज इक्वल टू या एक्स जो लिखा अपन ने, एक्स की बात कर लेते हैं यहाँ पे। देखिए एक्स, यहाँ पे जो एक्स है, x is equal to, x is equal to कितना आएगा, total distance into root of q, मतलब वन कर देते हैं, root of one plus root of four, ठीक है, क्योंकि ये वैल्यू फोर है, फोर क्यू। तो यहाँ से इसका निकालने वैल्यू क्या बनेगी, यहाँ पे आ जाएगा रिजल्ट ये, ठीक है, one upon one plus two means one by three, तो क्या हो गया ये, ये हो गया एल बाई थ्री, ठीक है, ये वैल्यू आ गई एल बाई थ्री, ये वन हो जाएगा one plus two L by three. तो इधर से डिस्टेंस कितनी आई, एक्स एल बाई थ्री, ठीक है। अब बेटा हमें ये तो अपन इसकी क्या निकाल ली, पोजीशन कहाँ हमें रखना कहाँ पर है, ठीक है, एल बाई थ्री डिस्टेंस आ गई, तो एल बाई थ्री के सब में एल बाई थ्री सब में दे रखा है। अब हमें इसकी वैल्यू भी देखनी पड़ेगी क्या है। तो देखो ये फोर क्यू जो है ये इस क्यू को इधर रिपेल करेगा इस तरह से, ये फोर क्यू, ठीक है, इस तरफ लगाएगा फोर्स, ठीक है, एफ वन इसको बोल दिया। और ये जो कैपिटल क्यू है इस एफ वन को बैलेंस करने के लिए इधर इसको क्या करना चाहिए, अट्रैक्ट, इस तरफ लगाना चाहिए फोर्स एफ टू। तो यहाँ पे कैपिटल क्यू की नेचर क्या होनी चाहिए, इस क्यू के अपोजिट, ताकि इसको अट्रैक्ट करे और अपनी तरफ बुलाए, अपनी तरफ फोर्स अप्लाई करे। तो इसका मतलब इसकी नेचर क्या होगी, नेगेटिव, क्योंकि क्यू को पॉजिटिव मान लें तो क्यू नेगेटिव होगा, उसके अपोजिट होगा उसके नेचर, ठीक है। तो यहाँ से नेगेटिव इसके अंदर भी है और नेगेटिव इसमें भी, या तो पहला आंसर आएगा या चौथा। अब इसकी वैल्यू अपन देखिए क्या होगी, तो वैल्यू के लिए अपन क्या करें यहाँ पे, इस पे नेट फोर्स अपन जीरो करते हैं। इस पे नेट फोर्स जीरो करने के लिए क्या होगा, F one is equal to क्या करें, एफ टू। तो एफ वन को आपको एफ टू के इक्वल करना है, तभी यहाँ पे नेट फोर्स जीरो बनेगा। तो एफ वन एफ वन यहाँ पे क्या है, इसकी वजह से लगने वाला फोर्स फोर क्यू की वजह से, तो क्या होता है K into four Q into four Q into Q upon distance square. तो यहां से लेकर यहां तक की डिस्टेंस कितनी दिख रही है आपको, कितनी है बच्चों यहां से तक की डिस्टेंस, एल, एल स्क्वायर। तो K Q one Q two upon L square is equal to, अब एफ टू के वैल्यू पुट करें, एफ टू क्या है, इसकी वजह से इस पे लगने वाला फोर्स, तो के क्यू क्यू अपॉन में डिस्टेंस कितनी है एक्स, एक्स कितनी है एल बाई थ्री, तो एल बाई थ्री का स्क्वायर, ठीक है। तो यहां से अब हम देखो क्या निकालना है, एक क्यू से क्यू काट दो, ठीक है, एक ये एल स्क्वायर से एल स्क्वायर भी कट जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से हमें निकालना है वैल्यू ऑफ क्यू, तो क्यू निकालेंगे ये फोर बाई नाइन, क्योंकि वन अपॉन नाइन इधर चल जाएगा, तो फोर बाई नाइन, तो यहाँ से क्यू इज इक्वल टू क्या आ गया, four by nine times of Q. Distance तो निकाल ली एल बाई थ्री, और नेगेटिव क्यों है बता दिया आपको मैंने, क्योंकि इस पे अट्रैक्शन लगाना है इसको उस पे, तो इसकी नेचर कैसी है नेगेटिव, तो इसलिए आंसर क्या जाएगा इसका फर्स्ट, ठीक है। तो ये अपन ने सॉल्व कर लिया। चलो अब आ जाते हैं बच्चों नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन पे। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पर, क्या कह रहा है देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़े। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे बोल रहा है कि यहाँ पे इस तरह से क्यूब है, ठीक है, ये क्यूब यहाँ पे रखा हुआ है और यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड आपने जो अप्लाई कर रखा है minus four X I cap and six Y J cap है, ठीक है। और आपसे कह रहा है कि इस चित्र में हमें इस क्यूब के अंदर जो टोटल परिबद्ध आवेश है, ठीक है, जो टोटल इसके अंदर चार्ज प्रेजेंट है, इनक्लोज चार्ज, वो कितना है अल्फा ई नॉट. तो यहाँ पे हमें इस अल्फा की वैल्यू फाइंड करनी क्या होगी। तो बच्चों देखो यहाँ पे इसमें इलेक्ट्रिक फील्ड दो डायरेक्शन में I cap and Y J, J cap के अलोंग, ठीक है, I cap and J cap के अलोंग। तो आई कैप के अलोंग इसकी डायरेक्शन क्या है, नेगेटिव एक्स के अलोंग, मतलब यहाँ पे इस तरह से देखो ये जो सरफेस है इस सरफेस पे इलेक्ट्रिक फील्ड तो एक इधर है, ये ई एक्स है, ठीक है, ई एक्स, और इस ई एक्स की वैल्यू क्या होगी बेटा, यहाँ पे एक्स कितना दे रखा है, इसकी जो, जो साइड लेंथ कितनी है वन मीटर है, तो यहाँ पे वन रख दो इसके अंदर, फोर इंटू वन, ठीक है, तो फोर इंटू वन रख देंगे कितना गया फोर, ठीक है। तो एक्स वाला तो मैग्नेटिक फील्ड कितना है, इलेक्ट्रिक फील्ड कितना है फोर है, टुवर्ड्स नेगेटिव एक्स डायरेक्शन, ठीक है, क्योंकि माइनस आई कैप आ रहा है ना। और जे कैप की बात करें वो किधर है, वाई पॉजिटिव वाई डायरेक्शन में, तो यहां से इस तरफ ये जो सरफेस है यहां से लाइंस निकलेंगी इस डायरेक्शन में इलेक्ट्रिक फील्ड है ई वाई, ठीक है, इस ई वाई की वैल्यू क्या आएगी, यहां रख देंगे वाई को सिक्स, तो सिक्स, सिक्स की वैल्यू वन रख देंगे, वाई की वैल्यू वन रख देंगे, वाई की वैल्यू वन रख दी कितना हो गया सिक्स हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे देखो हमें फाई नेट निकालना है, ठीक है, फाई, तो phi net is equal to क्या होगा बेटा, phi X plus phi Y, phi X plus phi Y. अब यहाँ पे फाई एक्स जो है बेटा ये इन हो रहा है, ठीक है, यहाँ पे इसके अंदर लाइंस देखिए इसमें एंटर कर रही है, तो फ्लक्स इनवर्ड, इनवर्ड फ्लक्स के, ठीक है, तो निवेशित फ्लक्स जब भी होता है इनवर्ड फ्लक्स होता है तो उसकी वैल्यू क्या होती है नेगेटिव, ठीक है, तो फ्लक्स नेगेटिव होगा और फॉर्मूला क्या होता है phi is equal to E into area, ठीक है, तो माइनस ई इंटू एरिया करेंगे तो ई कितना है फोर, ठीक है, एंड एरिया कितना बनेगा इसका वन स्क्वायर, क्योंकि यहाँ पे साइड लेंथ वन है तो एरिया वन बनेगा ना इसका, एरिया वन लिख दिया मैंने वन, ठीक है, वन स्क्वायर हो गया।
एंड ये ये क्या है बच्चों, नेगेटिव है, ठीक है, ये तो नेगेटिव में आएगा तो इसलिए यहाँ पे माइनस लगाएंगे, ठीक है, यहाँ पे हम इसका माइनस का यूज करेंगे, ठीक है, माइनस है ये माइनस, ठीक है, ये फाई नेट निकाल रहे हैं अपन, फाई नेट, ठीक है, माइनस में एंड फाई वाई की वैल्यू। अब देखिए यहां से तो लाइन बाहर निकल रही है, आउटवर्ड फ्लक्स के ये, ठीक है, आउटवर्ड फ्लक्स के, तो उसको प्लस लिखना है, तो इसके लिए ई वाई तो कितना है सिक्स है एंड एरिया कितना है वन है, ठीक है, ई इंटू एरिया कर दिया अपने, phi equal to E into होता है, तो कितना आ गया ये टू, ठीक है। अब फाई नेट को अपन रख दें क्यू अपॉन एप्सिलॉन not, ठीक है, जो गॉस लॉ होता है क्यू अपॉन एप्सिलॉन not, तो क्यू कितना आ गया टू एप्सिलॉन not के इक्वल, तो अल्फा कितना आ जाएगा यहाँ से टू, अल्फा की यहाँ से टू जाएगी, ठीक है, तो अल्फा इज इक्वल टू किसमें थर्ड ऑप्शन में रखा है अल्फा is equal to to, तो इसको टिक कर लेंगे अपन, ठीक है। चलो अब आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन आए अपन, नेक्स्ट क्वेश्चन ये आपकी स्क्रीन पर नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि टू माइक्रोकूलम की वजह से थ्री माइक्रोकूलम पे फोर्स कितना लग रहा है वन एफ वन वेक्टर, तो और थ्री माइक्रोकूलम पे जो लग रहा है फोर्स एफ टू वेक्टर है। तो मतलब है कि अब जो दो फोर्स होते हैं ये दोनों हमेशा एक्शन रिएक्शन की फॉर्म में लगते हैं, ठीक है, दो चार्ज पार्टिकल है, जितना फोर्स इस पे लगेगा अट्रैक्शन फोर्स उतना ही इस पे लगाएगा अट्रैक्शन फोर्स, तो दोनों फोर्स की डायरेक्शन एक दूसरे के अपोजिट होती है और दोनों के मैग्नीट्यूड्स इक्वल होते हैं, ठीक है, मींस एक्शन रिएक्शन की वजह से, क्रिया प्रतिक्रिया की वजह से, तो दोनों बलों के मान तो बराबर होंगे, परिमाण बराबर होंगे, लेकिन डायरेक्शन क्या होगी अपोजिट, तो इसलिए क्या टिक करेंगे F two equal to minus F one, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्वेश्चन ये तो F two minus F one हो गया। अगला क्वेश्चन देखिए, फोर्थ क्वेश्चन ये रहा। अब यहाँ पे फोर्थ क्वेश्चन ये भी काफी अच्छा है, देखिए इसमें फोर्थ क्वेश्चन में क्या कह रहा है, यहाँ पे ये चार्ज पार्टिकल रखे हुए हैं minus two plus two minus root two and minus root two, ठीक है, minus root two, two root two, minus root two, ये चार्ज पार्टिकल रखे हुए हैं। आपसे कह रहा है कि इस पी पॉइंट पे आपको निकालना है नेट इलेक्ट्रिक फील्ड, ठीक है, नेट इलेक्ट्रिक फील्ड पी पे फाइंड करना है। तो देखो बेटा ये वाला चार्ज पार्टिकल ये कैसा है, पॉजिटिव है, ये पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल है, इसकी वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड कहाँ आएगा, ऊपर की तरफ, ठीक है, क्योंकि ये वाला जो चार्ज पार्टिकल इसकी वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड आ रहा है, मान लो इस तरफ ही आ रहा है ई, इसको मैंने बोल दिया चलो ई डैश बोलता हूँ, ई डैश, ये ई डैश है, ठीक है, और ये नेगेटिव पार्टिकल है, ये इसकी वजह से फील्ड आएगा इस तरफ, इसको बोल दिया मैंने ई येलो, ठीक है, और ये इसकी वजह से इस तरफ आएगा ये ई, दोनों में एंगल कितना बच्चों, ये भी वन लेंथ है, ये वन है, तो ये हाफ हाफ एंगल पैंतालीस पैंतालीस हो गए, ठीक है। देखो गौर से, ये वन मीटर लेंथ है, ये वन मीटर लेंथ है, तो यहां से यहां तक की जो लेंथ आएगी ये, ये कितनी है बच्चों, रूट टू, ठीक है, ये लेंथ कितनी होगी रूट टू के इक्वल, क्योंकि हाई यहाँ पे बेस वन है, हाइट भी वन है, तो ये लेंथ होगी रूट टू मीटर होगी, ठीक है, रूट टू मीटर। अब यहां से हमें देखिए ये एंगल कितना है टोटल 90 डिग्री, ये टोटल एंगल 90 डिग्री है, 90 डिग्री की वजह से ई ई का जो रिजल्टेंट आएगा इस तरफ ये कितना बनेगा, ये रूट टू ई, ये रूट टू ई हो जाएगा, ई ई का रिजल्टेंट रूट टू ई, ठीक है, ये रूट टू ई आ गया। अब यहाँ पे पी पॉइंट पे नेट फील्ड इंटेंसिटी आपको फाइंड करनी है, तो नेट फील्ड इंटेंसिटी अपन देखें यहाँ पे ये ई डैश ऊपर की तरफ है और नीचे कितना है root two times of E, तो ई नेट यहाँ पे हो जाएगा, ई नेट की value E net is equal to E net is equal to E dash minus, E dash minus root two E, E dash minus root two ये करना है। अब ई डैश की वैल्यू, ई डैश की वैल्यू, ई डैश क्या है, इसके कारण फील्ड है। हम जानते हैं किसी भी चार्ज की वजह से फील्ड क्या होता है, K Q upon R square. तो K Q upon R square, ठीक है, तो के क्यू तो रख देंगे nine into ten power nine, ठीक है, क्यू, क्यू कितना है इसका, two root two microcoulomb, two root two into ten power minus six, two root two microcoulomb, ठीक है, अपॉन में आर स्क्वायर, ठीक है, अपॉन में डिस्टेंस स्क्वायर, डिस्टेंस कितनी है बच्चों, यहाँ पे यहाँ तक की डिस्टेंस ये वन है, ठीक है, वन मीटर, तो अपन वन मीटर का स्क्वायर कर दिया, वन स्क्वायर, ठीक है। चलो मैं इसमें से के कॉमन निकाल लेते हैं, क्योंकि इसके अंदर भी वही आएगा ना, के तो कॉमन निकाल लिया, फिर माइनस रूट टू, ठीक है। अब ई की वैल्यू पुट करें, वही K Q upon R square के अकॉर्डिंग, ठीक है, तो यहाँ पे के तो बाहर निकाल चुके हैं, क्यू कितना है इसका, रूट टू है, ठीक है, क्यू की वैल्यू रूट टू है, तो रूट टू, ठीक है, एक रूट टू तो यही सही वाला, ये तो यही सही, और ई के जो वैल्यू आएगी उसके अंदर भी एक K Q upon R square आएगा, तो क्यू की वैल्यू भी रूट टू है, देखो ये रूट टू रूट टू, तो ये root two into ten power minus six upon में आर स्क्वायर. अब यहां से डिस्टेंस कितनी आएगी, ये डिस्टेंस बेटा, ये डिस्टेंस रूट टू है, तो ये डिस्टेंस रूट टू आ रही है, तो इसका स्क्वायर कर देंगे, ठीक है। अब इसको अपन कैलकुलेट कर लेंगे, तो ये करने कैलकुलेट करने पर लगभग बन जाएगा sixteen point four three into ten power three newton per coulomb, ठीक है। चलो अब आते हैं इस पे नेक्स्ट क्वेश्चन पे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर फोर क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, क्वेश्चन फोर आपसे कह रहा है टेन पावर नाइन इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है, टेन पावर नाइन इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है, एवरी सेकंड में वन बॉडी से अनदर बॉडी पे अपन शिफ्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे वन कुलाम चार्ज ऑब्टेन होने में कितना टाइम लग गया ये आपको बताना है, ठीक है। तो आप देखिए एक सेकंड में कितने इलेक्ट्रॉन जा रहे हैं, ten power nine electrons. One electron पे चार्ज कितना होता है, one point six into ten power minus nineteen, ठीक है। तो वन सेकंड में अपन देखें यहाँ पे वन सेकंड में, ठीक है, टोटल हमें क्या निकालना है, यहाँ पे टोटल वन कुलाम चार्ज ऑब्टेन होने में कितना टाइम लग गया ये निकालना अपन को। तो देखिए यहाँ पे वन सेकेंड, ठीक है, वन सेकेंड में अपन देखें चार्ज कितना है, charge in one second, charge in one second, charge in one second is equal to कितना है बेटा, ten power nine into one point six into ten power minus nineteen coulomb, ठीक है, आई समझ में। तो चार्ज इन वन सेकेंड इतना है, क्लियर। तो यहां से हम देखें टी सेकेंड में चार्ज कितना होगा, चार्ज इन टी सेकेंड, तो टी सेकेंड में चार्ज कितना हो जाएगा, ये इस वैल्यू को किससे मल्टीप्लाई कर देंगे, टी से, ठीक है। अब बच्चों यहाँ पे ये चार्ज हमें कितना गिवन है, वन कुलाम, तो उसको रख दिया मैंने वन कुलाम रख दिया, लो ये वैल्यू वन कुलाम दे रखी है, ठीक है, बराबर।
ये तो वैल्यू है ही सही इंटू टी। अब यहाँ से टी निकाले तो टी इज इक्वल टू कितना हो गया, वन अपॉन, ठीक है, ये वन है, वन अपॉन में ये वैल्यू, ये वैल्यू कितनी थी, ये थी, इनको मल्टीप्लाई करें कितना आएगा, one point six into ten power, देखिए यहाँ पे नाइन है और यहाँ टेन पावर माइनस नाइनटीन है, तो टेन पावर माइनस टेन बचेगा, ठीक है, तो ये वैल्यू जाएगी ten power ten upon one point six, ठीक है, सेकंड, ठीक है। अरे तो काफी बड़ा सेकंड है, इसको आप ईयर में कन्वर्ट कर लोगे तो उसको ईयर्स में कन्वर्ट करने पे ये बनता है रिजल्ट 200 ईयर्स, ठीक है, लगभग 200 साल बनेगा, ठीक है, ये रिजल्ट आ जाएगा। करना कन्वर्ट इसको, जैसे आप जानते हैं एक ईयर में कितने 365 दिन होते हैं, ठीक है, और एवरी डे में कितने आवर्स होते हैं 86400, तो उसकी हेल्प से अपन यहाँ चेंज कर लेंगे तो 200 सेकंड ये आएगा इसका, 200 ईयर्स ये आ जाएगा इसका रिजल्ट, ठीक है। चलो अब आगे आते हैं अगले क्वेश्चन पे। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा question number six. Question number six क्या कह रहा है देखिए आपसे बच्चों, इसमें आपसे कह रहा है कि क्यूब देखा है, एक क्यूब है, ठीक है, घन है, ठीक है, इसके घन के सेंटर पे एक चार्ज पार्टिकल रखा हुआ है क्यू, ठीक है, सेंटर पे यहाँ पे इस जगह क्यू पार्टिकल रखा हुआ है, यहाँ पे इस जगह। अब बच्चों यहाँ पे हम जानते हैं इस घन में, इस क्यूब में टोटल सिक्स फेसेस होती हैं, छह फलक होते हैं, ठीक है, सारे के सारे सेम सेम फलक होते हैं। अब यहाँ पे चार्ज पार्टिकल सेंटर पे, सेंटर पे तो यहाँ से जितना भी फ्लक्स क्रॉस होगा सभी फेसेस से इक्वल इक्वल फ्लक्स क्रॉस होगा, ठीक है, क्योंकि टोटल छह फलक है, ठीक है, एवरी फेस जो एवरी फलक है प्रत्येक फलक से इक्वल इक्वल फ्लक्स क्रॉस हो रहा होगा। और हम जानते हैं कि कोई भी टोटल क्लोज बॉडी है, तो यहाँ पे छह फलक मिलकर क्लोज बॉडी बना रहे हैं, ठीक है, तो टोटल फ्लक्स किसी भी क्लोज बॉडी से टोटल क्रॉसिंग फ्लक्स की वैल्यू क्या होती है गाउस के नियम से, ये अपन जानते हैं Q net is equal to, यहाँ पे देखते हैं आपने जो फ्लक्स फाई है, फाई इज इक्वल टू क्या होता है Q net upon epsilon naught, ठीक है, Q net upon epsilon naught ये होता है, क्लियर। तो यहां से कितना हो गया ये क्यू अपॉन एप्सिलॉन नॉट, ये क्या है बेटा टोटल फ्लक्स, ठीक है, किससे, फ्रॉम सिक्स फेसेस, ठीक है, फ्रॉम सिक्स फेसेस, ठीक है, सिक्स फेस, तो इसमें टोटल जो छह फलक हैं, ठीक है, सिक्स फेस हैं, सिक्स फेस से इतना फ्लक्स क्रॉस हो रहा है, ठीक है। तो यहां से देखिए वन फेस से कितना फ्लक्स क्रॉस होगा, फ्रॉम वन फेस से, तो वन फेस से डिवाइड बाय सिक्स कर दो तो Q upon six epsilon naught, एक फलक से इतना क्रॉस हो रहा है। अब यहां से देखिए हमसे क्या पूछा जाए कि जो यहाँ पे फेसेस दिखा रखे हैं, कितने दिखा रखे हैं, फाइव, क्योंकि ऊपर से एक ओपन है, बाकी पांच फेस तो यहाँ पे ऐसे ही, पांच फलक तो यहाँ पे ऐसे ही, तो उन पांच फलकों से, उन पांच फेसेस से कितना फ्लक्स क्रॉस होगा, तो फाइव से अगर आपको निकालनी है वैल्यू तो यहाँ पे फाइव से मल्टीप्लाई कर दो तो five Q upon six epsilon naught, ठीक है, यह आ जाएगा result five Q upon six epsilon naught, क्योंकि यहाँ पे फाइव फेसेस आपको दिखा रखे हैं, इन पांच फलकों से इतना फ्लक्स गुजरेगा, ठीक है। चलो अब आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है आपसे, क्वेश्चन नंबर सेवन कह रहा है कि निम्न में से कौन सा विद्युत बल रेखाओं के लिए सत्य है, ठीक है, मतलब जो इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्स होती है उनके लिए कौन कौन से यहाँ पे स्टेटमेंट करेक्ट है।
तो यहाँ पे पहला कह रहा है they never pass through a conductor, सही है, एक कंडक्टर से कभी क्रॉस नहीं होती वो, ठीक है। They never intersect each other, सही है, एक दूसरे को कभी काटती भी नहीं है, ठीक है। They never form close loop, सही बात है, क्लोज लूप भी नहीं बनाती, ठीक है। तो यहाँ बच्चों इसमें क्या जाएगा आंसर इसका, ऑल ऑफ these, ठीक है, उपरोक्त सभी, ये अपन टिक कर देंगे उपरोक्त सभी, क्लियर। चलो अब आगे आते हैं इस पे नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 8, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 8 में क्या कह रहा है, देखिए काफी अच्छा क्वेश्चन है भी, टिपिकल नहीं है, सिंपल है। A charge Q is kept in the cavity inside, ठीक है, ये कैविटी है, इसके अंदर यहाँ पे चार्ज पार्टिकल क्यू रखा हुआ है, ठीक है, और हमने यहाँ पे एक कंडक्टिंग बॉडी है। अब आपसे कह रहा है बच्चों यहाँ पे अपन ने ये एक गॉसियन सरफेस ड्रॉ करी एस डॉटेड वाली, तो इसके अंदर कितना चार्ज प्रेजेंट है ये बताना है आपको, गॉसियन सरफेस के अंदर फ्लक्स कितना होगा बताना है। तो देखिए किसी भी गॉसियन सरफेस से क्रॉसिंग फ्लक्स की वैल्यू क्या होती है, Q net upon epsilon naught. तो पहले देखिए यहाँ से बेटा ये क्यू है, ये अंदर क्यू है, तो इसकी वजह से यहाँ पे अंदर की तरफ जो आएगा इंडक्शन से माइनस क्यू, बाहर आएगा प्लस क्यू, इंडक्शन दिखा दिया मैंने, इंडक्शन, ठीक है। इनर सरफेस पे, अंदर की सरफेस तो क्या है माइनस क्यू, और बाहर की सरफेस पे कितना आ रहा है प्लस क्यू। अब देखिए यहाँ पे हम जो फाई की बात करें, phi net is equal to, phi net is equal to क्या होता है, Q net, Q net upon epsilon naught. Q net क्या है बेटा यहाँ पे, इस गॉसियन सरफेस के अंदर नेट चार्ज, तो इसके नेट, अंदर नेट चार्ज कितना है, एक तो क्यू है और एक माइनस क्यू, ठीक है। तो क्यू एंड माइनस क्यू रखेंगे तो कट जाएगा, तो कितना हो जाएगा जीरो, ठीक है। तो कितना आ गया, जीरो आ गया रिजल्ट, तो इसका आंसर आ जाएगा ये जीरो, शून्य, ठीक है, आई समझ में। चलो आगे आते हैं इस पे नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है आपसे, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्वेश्चन नंबर 9। क्वेश्चन नंबर 9 में ये कंडीशन दे रखी है, तो आपको बताना है कि टू बॉल्स गिवन मासेस, मतलब दो बॉल के डिफरेंट डिफरेंट मास दे रखे हैं, चार्जेस भी दे रखे हैं, आपसे कह रहा है कौन सी सिचुएशन करेक्ट है ये आपको बतानी है। तो अच्छा देखो चार्ज, दोनों चार्ज भले सेम हो या अलग अलग हो, कूलाम फोर्स दोनों पे सेम ही आता है। जैसे एक मान लो क्यू है और एक टू क्यू है, तो जितना इस पे कूलाम फोर्स लगेगा रिपल्शन फोर्स उतना इस पे लगेगा, दोनों पे कूलाम रिपल्शन फोर्स इक्वल होंगे, K Q one Q two upon R square के इक्वल, ठीक है। लेकिन अगर मास अलग अलग हुए तो उनके वेट अलग अलग होंगे, जो हैवी होगा वो ज्यादा नीचे आना चाहेगा और जो लाइट वेटेड होगा वो थोड़ा ऊपर रहना चाहेगा। तो वही चीज आपको सोचनी है। तो बच्चों यहाँ पे मास चाहे सेम हो चाहे अलग अलग, सॉरी मतलब चार्ज, चार्ज यहाँ पे सेम हो चाहे अलग अलग, तो हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में जो फोर्स लगेगा वो तो सेम आएगा, ठीक है। लेकिन मास की वजह से जो हैवी बॉडी है वो ज्यादा नीचे रहना चाहेगी। तो हम देखें कौन सा सिचुएशन सेट बैठ रहा है यहाँ पे, देखिए थर्ड वाला, थर्ड में देखिए ये टू एम मास है, हैवी मास है, ठीक है, ये ज्यादा नीचे आ रहा है, ठीक है। क्यू क्या चार्ज कुछ भी हो, चार्ज से फर्क नहीं पड़ेगा, यहाँ पे ये टू एम मास ज्यादा हैवी है, ये ज्यादा नीचे आना चाहता है, इसलिए इसका अल्फा वन स्मॉल है, अल्फा टू यहाँ पे लार्ज है, ठीक है। तो कौन सा आंसर आ गया इसका, थर्ड, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, आगे देखें नेक्स्ट क्वेश्चन। यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देखिए बच्चों, next question, question number 10। Question number 10 क्या है कि यहाँ पे इस डायग्राम में बताना है कि आपको Q1 Q2 बटा Q1 क्या होगा, रेशियो बताना है, ठीक है। अब यहाँ पे इसमें लाइंस आपको इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस आपको दिखा रखी है इसमें, इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस। देखिए यहाँ पे इसमें 1 2 3 4 6 लाइंस में 6 लाइंस एंटर कर रही हैं, यहाँ से टोटल 6 एंड 3 9, 9 लाइन यहाँ से इमिट हो रही है, ठीक है। अपन जानते हैं बच्चों चार्ज, जो चार्ज की वैल्यू है ये क्या होता है, फ्लक्स के प्रोपोर्शनल, क्योंकि phi is equal to Q upon epsilon naught, ठीक है। तो Q is proportional to phi and phi is, phi क्या होता है, नंबर ऑफ लाइंस को शो करता है, ठीक है, नंबर ऑफ इलेक्ट्रिक लाइंस, ठीक है, number of ELF, electric lines of force, number of electric lines of force ELF, ठीक है। तो यहां से हम देखें Q2 upon Q1 निकालेंगे, Q2 upon Q1, Q2 upon Q1, Q2 में लाइंस यहाँ पे एंटर कर रही है, देखिए लाइंस यहाँ पे इसमें एंटर कर रही है, चार्ज नेगेटिव होता है तभी यहाँ पे लाइंस एंटर करती हैं, मतलब Q2 negative है एंड कितनी लाइंस एंटर कर रही है यहाँ पे 6, तो उसको बोलेंगे माइनस सिक्स। माइनस क्यों, क्योंकि यहाँ पे चार्ज नेगेटिव है, क्योंकि लाइंस इसमें एंटर कर रही हैं। अब दो Q1 यहाँ से लाइंस इमिट हो रही हैं, कितनी लाइंस, 9 लाइंस यहाँ से इमिट हो रही हैं, तो उसको प्लस नाइन की फॉर्म में शो कर दिया, तो क्या आ गया आंसर, माइनस टू बाई थ्री। तो माइनस टू बाई थ्री कौन सा ऑप्शन है, सेकंड, तो यहाँ पे सेकंड आंसर टिक कर लेंगे अपन। ओके चलो अब आ गए थे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 11 क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर 11, देखिए क्वेश्चन नंबर 11, ग्लास रॉड, ठीक है, एक कांच की छड़ है, इसको अपन सिल्क से रबिंग कर रहे हैं, ठीक है। तो रबिंग करने पे यहाँ पे जो ग्लास रॉड है उस पे चार्ज कैसा आ जाएगा, पॉजिटिव आ जाएगा, ठीक है। तो ग्लास रॉड पे रबिंग की वजह से क्या हो गया, चार्ज पॉजिटिव हो गया, ठीक है, इस पे चार्ज आ गया पॉजिटिव। अब देखिए क्या कह रहा है फिर, आपने गोल्ड लीफ, ठीक है, इसको इसकी हेल्प से अपन क्या कर रहे हैं, गोल्ड लीफ इलेक्ट्रोस्कोप को अपन चार्ज कर रहे हैं, ठीक है। तो ग्लास पे रॉड पॉजिटिव आया, ठीक है, और जिसकी वजह से यहाँ पे जो जीएलई है गोल्ड लीफ इलेक्ट्रोस्कोप, इसके पे भी क्या जाएगा, चार्ज पॉजिटिव, ठीक है। चार्ज क्या गया बेटा इस पे पॉजिटिव, क्योंकि रोड पे चार्ज पॉजिटिव आया था, उसको आपने इस पे इसकी हेल्प से आपने गोल्ड लीफ इलेक्ट्रोस्कोप को आपने चार्ज किया तो उस पे जीएलई पे भी चार्ज कैसा आ गया, पॉजिटिव आ गया। अब आपसे कह रहा है कि अब आप इस पे एक्सरे डाल रहे हो, ठीक है, gold leaf, gold leaf electroscope पे अपन एक्सरे डाल रहे हैं, तो एक्सरे की वजह से, तो एक्सरे अपन फॉल करेंगे ना, एक्सरे फॉल करने से क्या होगा बेटा, जब एक्सरे फॉल करेंगे तो इलेक्ट्रॉन्स इमिट आएंगे, इमिट्स आउट हो जाएंगे, ठीक है, इलेक्ट्रॉन्स इमिट्स आउट मतलब बाहर निकल जाएंगे, ठीक है, इलेक्ट्रॉन्स यहां से सरफेस से बाहर निकल गए, गोल्ड लीफ इलेक्ट्रोस्कोप सरफेस से इलेक्ट्रॉन बाहर निकलेंगे तो उस पर चार्ज क्या जाएगा, पॉजिटिव चार्ज इंक्रीज हो जाएगा, क्योंकि इलेक्ट्रॉन की डेफिशिएंसी से क्या बनता है, पॉजिटिव चार्ज, इलेक्ट्रॉन की और कमी होगी पॉजिटिव चार्ज। तो यहां से हम देखेंगे ये क्या होगा, पॉजिटिव चार्ज क्या हो जाएगा, इंक्रीज करेगा, ठीक है, पॉजिटिव चार्ज इंक्रीज हो जाएगा, तो पॉजिटिव चार्ज पहले से था और इंक्रीज हो गया तो लीव्स और ज्यादा फैल जाएंगी, ठीक है, मतलब लीव्स मोर डाइवर्स, क्या हो जाएगा, leaves more diverse, leaves more diverse ये हो जाएंगी। तो कौन सा आंसर है ये, ये सेकंड, सेकंड आंसर है, मतलब पत्तियां और ज्यादा फैल जाएंगी, सेकंड आंसर आ जाएगा इसका, ठीक है। चलो अब आगे आते हैं इस पे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर 12। क्वेश्चन नंबर 12 पे ध्यान दें, क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर 12।
देखिए इस आपसे कह रहा है कि if an electric field is given by this, ये इलेक्ट्रिक फील्ड हमें गिवन है ई वेक्टर, ठीक है। Calculate the electric flux through a surface of unit area lying in Y Z plane. अब बच्चों Y Z plane area vector हम जानते हैं हमेशा सरफेस के परपेंडिकुलर होता है, एरिया वेक्टर सरफेस के परपेंडिकुलर होता है, तो वाई जेड प्लेन के परपेंडिकुलर कौन है बच्चों, आई एक्स, ठीक है, मतलब आई एक्सिस, ठीक है, आई कैप हो जाएगा। तो यहाँ पे इसका एरिया क्या हो जाएगा, एरिया ये हो जाएगा one I cap, one I cap, क्योंकि एक वाई जेड प्लेन है, वाई जेड प्लेन के परपेंडिकुलर एक्स एक्सिस होती है, तो इसका एरिया वेक्टर एक्स एक्सिस के लोगे और उसकी वैल्यू वन दे रखी तो वन आई कैप। अब फ्लक्स निकालना है तो फाई इज इक्वल टू क्या होता है, E vector dot A vector, E vector dot A vector करिए, ये रहा ई वेक्टर, इसको ए वेक्टर डॉट करेंगे तो ten I cap into one I cap करेंगे, कितना बन जाएगा ये टेन यूनिट, ठीक है। तो कौन सा आंसर आ गया ये फर्स्ट, ठीक है, टेन यूनिट ये बन जाएगा रिजल्ट। ओके, आई बात समझ में। चलो अब आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन। देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व के बाद देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन, थर्टीन क्वेश्चन ये रहा। अब क्या कह रहा है इसमें थर्टीन क्वेश्चन में, point charge fifty microcoulomb is located in the X Y plane at the position vector, ठीक है, चार्ज पार्टिकल रखा हुआ है, ठीक है, हमें इस पोजीशन वेक्टर पे फाइंड करनी है इलेक्ट्रिक फील्ड। तो पहले बच्चों इसका हम इसके रेस्पेक्ट में पोजीशन वेक्टर फाइंड करें, तो यहां से देखिए आर नेट वेक्टर क्या हो जाएगा, ठीक है, यहाँ पे जो उसका पोजीशन वेक्टर बनेगा ना, ठीक है, इसको हम आर वेक्टर बोल रहे हैं, पोजीशन वेक्टर आर वेक्टर कैसे निकाल लेंगे, ठीक है, फाइनल जो उसका पोजीशन वेक्टर निकालना है, देखिए इधर कहां गया क्वेश्चन, ये रहा क्वेश्चन। तो यहां से आपका फाइनल वेक्टर में निकालना है, कैसे निकालेंगे देखिए, मतलब फाइनल पोजीशन वेक्टर जहां पार्टिकल रखा हुआ है, तो देखिए यहाँ पे आर वेक्टर निकालें तो आर वेक्टर कैसे फाइंड करेंगे, इस पोजीशन वेक्टर में से क्या माइनस करेंगे, इस पोजीशन वेक्टर को, ठीक है, इससे हमें उस पोजीशन जो पार्ट जो पॉइंट है जहां पे इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना है उस पॉइंट का गिवन चार्ज पार्टिकल के रेस्पेक्ट में पोजीशन वेक्टर पता चल जाएगा, ठीक है, जहां पे आवेश रखा है ना उसके सापेक्ष दिए गए बिंदु का स्थिति सदिश मिल जाएगा हमें, ठीक है। तो यहाँ पे देखो क्या आएगी इसकी वैल्यू, माइनस करते हैं इसको, तो इसमें इसको माइनस करें, एट में से टू माइनस करेंगे सिक्स आई कैप, ठीक है, फिर इसमें इसको माइनस करेंगे माइनस का एट जे कैप, ठीक है, तो ये आ गया रिजल्ट। तो यहाँ से इसका अगर अपन मैग्नीट्यूड ले लें तो कितना बन जाएगा मैग्नीट्यूड इसका टेन हो जाएगा, क्योंकि root of six square plus eight square ten, ठीक है। अब यहाँ पे ई वेक्टर निकालना है तो निकाल लो, ई वेक्टर कैसे निकालते हैं, E vector K Q upon R cube, ठीक है, कैपिटल आर लिखा ना, कैपिटल आर करते हैं, आर क्यूब आर वेक्टर, ठीक है, बस अब ये वैल्यू पुट कर दो, इससे निकल जाएगा आंसर, ठीक है। तो आर वेक्टर फॉर्म में देख रहे हैं three I cap minus four J cap nine hundred के रूप में, ठीक है, तो ये फोर्थ आंसर आ जाएगा इसका, सॉल्व करेंगे ना इसको, nine hundred three I cap minus four J cap यहाँ रख लो, ये बन जाता है रिजल्ट। ओके, चलो अब आगे देखते हैं, अगले क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन।
देखिए क्वेश्चन नंबर 14 ये रहा आपकी स्क्रीन पर। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर 14? देखिए आपसे कह रहा है इसमें एक वर्ग के केंद्र पर एक स्क्वायर है, उसके सेंटर पे क्यू पार्टिकल रखा हुआ है, ठीक है, मतलब कुछ डायग्राम के अकॉर्डिंग देखें इस तरह से आपसे गिरा है, ठीक है, इसके सेंटर पे अपन ने क्यू चार्ज पार्टिकल रख दिया, ठीक है। अब इसके कोने पर, इस जगह, इस कोने पर इलेक्ट्रिक फील्ड, मतलब इस जगह यहाँ देखें, इस जगह इलेक्ट्रिक फील्ड कितनी है बेटा, E1 है इस पॉइंट पर, इस जगह इलेक्ट्रिक फील्ड E1 है, ठीक है। और कह रहा है कि इस मध्य बिंदु पर इस जगह, ये इसका सेंटर पॉइंट है, इस पर इलेक्ट्रिक फील्ड ये E2 है, ठीक है, इस पॉइंट पर। तो यहाँ पे इस E1 upon E2 की वैल्यू क्या होगी, चलो अच्छा देखें डिस्टेंस क्या होगी बच्चों, इसकी जो डिस्टेंस होगी यहाँ पे, ये डिस्टेंस मान लो सपोज ये डिस्टेंस ये है 2a मान लेते हैं, ये एवरी साइड, प्रत्येक भुजा इसकी मान लो 2a इसकी साइड है, तो यहाँ से हाफ साइड क्या हो जाएगी a, ये भी a, तो ये डिस्टेंस क्या होगी रूट टू ए, ये लेंथ रूट टू ए हो गई, ठीक है। अब यहाँ से अपन देखें इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोपोर्शनल टू क्या होता है, 1 upon R square, electric field is proportional to 1 upon R square, तो E one upon E two अगर आप निकालेंगे तो E one upon E two कितना आएगा, R two upon R one, ठीक है, मतलब A upon root two, A upon root two A whole square, तो कितना आ गया रेटा रिजल्ट वन बाई टू, तो वन बाई टू कौन सा आंसर है, ये आ जाएगा थर्ड, ठीक है, वन बाई टू ये बन जाएगा रिजल्ट। ओके चलो आई समय में बढ़िया क्वेश्चन है, आए चलो अगले क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 15। क्वेश्चन नंबर 15 पे देखिए क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर 15, यहाँ पे आपको ये बताया क्वेश्चन 15 के अंदर two charge particles of masses in the ratio one ratio two with charge in ratio one ratio one, मतलब मास अलग अलग है, चार्ज सेम है, place at rest in uniform field, they are released and allowed to move for same time, the ratio of their kinetic energy, ठीक है, कुछ टाइम बाद इनकी काइनेटिक एनर्जी क्या होगी उसका हमें अनुपात निकालना, रेशियो निकालना है, ठीक है। अब यहाँ पे ये इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से स्टार्ट हो गए तो उस पे एक कांस्टेंट एक्सेलरेशन लग गया, समरूप त्वरण, ठीक है। उस ए की वैल्यू क्या होती है, A is equal to Q E by M, A is equal to Q E by M, ठीक है। तो इसकी वजह से बच्चों वेलोसिटी निकालें तो v is equal to U plus A T, zero plus A into T करेंगे, v is equal to U plus A T, तो a इंटू टी कर दिया, v is equal to U plus A T. अब काइनेटिक एनर्जी क्या होती है बेटा, kinetic energy is equal to, kinetic energy होती है हाफ एम वी स्क्वायर, तो हाफ एम वी स्क्वायर, तो इसका स्क्वायर कर लो, Q E T upon M whole square, ठीक है। अब यहाँ पे कौन अलग अलग है, मासेस, केवल तो मास के साथ अपन को रिलेशन देखना है, तो नीचे एम स्क्वायर है, यहाँ पे एम है, तो एक एम कट जाएगा, तो प्रोपोर्शनल टू क्या आ गया, वन अपॉन एम, तो K E proportional to one upon M, तो वन अपॉन एम के अकॉर्डिंग यहाँ पे ये रेशियो वन बाई टू है, ठीक है, तो उसका उल्टा कर देंगे टू बाई वन, ये आ जाएगा रिजल्ट, तो क्या आ जाएगा आंसर फर्स्ट, ठीक है, ये इसका आंसर टू बाई वन ये बन जाएगा रिजल्ट। ओके आई बस समय में। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन अपन देखें, इसमें अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है आपसे, देखो बच्चों आए अगले क्वेश्चन पे, ये रहा next question, point charge given है 0.009 माइक्रोकूलम, ठीक है, कहां पे रखा है ये? मूल बिंदु पे, ओरिजिन पे रखा हुआ है। आपसे कह रहा है कि इस पॉइंट पे आपको फाइंड करनी है इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी, ठीक है। तो बेटा यहाँ पे देखिए इस पॉइंट का अपन फाइंड करें पोजीशन वेक्टर, किसके रेस्पेक्ट में निकालेंगे? ओरिजिन के रेस्पेक्ट में, मूल बिंदु के रेस्पेक्ट में, क्योंकि आवेश को अपन ने मूल बिंदु पे रखा है। तो इसका जो आर वेक्टर आएगा, पोजीशन वेक्टर क्या आएगा? पोजीशन वेक्टर ये आएगा root two i cap plus root seven j cap, ठीक है, ये तो इसका पोजीशन वेक्टर आ गया, क्लियर। अब यहाँ पे इसका मैग्नीट्यूड निकाल लो तो आर इज इक्वल टू क्या बन जाएगा, रूट ऑफ इसका स्क्वायर प्लस इसका स्क्वायर, कितना हो गया ये, ये हो गया थ्री, ठीक है। तो आर की वैल्यू कितनी आ गई, थ्री आ गई। बस अब इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना है तो E vector is equal to कैसे निकाल लेंगे, K Q upon R cube R vector से, ठीक है। इससे आप इलेक्ट्रिक फील्ड निकाल लीजिए। तो इलेक्ट्रिक फील्ड अपन देख रहे हैं root two i cap root seven j cap की फॉर्म में आ रहा है, प्लस की फॉर्म में, ठीक है। और यहाँ पे के को अपन नाइन रखेंगे या सॉल्व सॉल्व कर निकालते हैं तो थ्री रूट टू मतलब थ्री टाइम्स ये बन जाएगा रिजल्ट के अंदर, तो three root two i cap ये मतलब थर्ड आंसर आ जाएगा इसका, ठीक है। Three root two i cap plus three root seven j cap, ठीक है, ये इसका रिजल्ट आ जाएगा। सो सॉल्व करेंगे तो अपन आई बस में। चलो अब आगे देखते हैं इसके अंदर अगला क्वेश्चन सिक्सटीन के बाद क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, ठीक है। आइए सेवनटीन पे, आप देखो ये रहा क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, ये भी एक बहुत प्यारा सा क्वेश्चन है। क्या बोल रहा है आपसे क्वेश्चन नंबर सेवनटीन में, ये थ्री चार्ज पार्टिकल तो कोने पे रखे हुए, सेंटर पे स्मॉल क्यू पार्टिकल है। आपसे कहा पूरा सिस्टम इक्विलिब्रियम कंडीशन में, साम्यावस्था में, तो क्यू अपॉन क्यू का अनुपात क्या है बताना है। तो बड़ा यहाँ पे जैसे इस क्यू की बात करें, इस पे पर नेट फोर्स जीरो करना है अपन को, ठीक है। तो यहाँ पे ये वाला क्यू इसको इधर रिपेल करेगा, ठीक है, ये वाला क्यू इसको इधर रिपेल करेगा, मतलब ठीक है। तो फोर्स जो लगेगा इस पे लगेगा एफ, इस पे लग रहा है एफ, इस पे लग रहा है एफ, ठीक है। ये एंगल कितना है सिक्सटी डिग्री, तो सिक्सटी डिग्री की वजह से यहाँ पे जो इस तरफ फोर्स आएगा, ठीक है, कितना आएगा फोर्स, ये रूट थ्री एफ बन जाएगा। ये रखें अपन root A square plus B square plus two A B cos करते हैं, याद है नेट वेक्टर। तो एंगल सिक्सटी है तो उनका रिजल्टेंट वेक्टर क्या बना ये रूट थ्री एफ इस तरफ। अब ये क्यू पार्टिकल बेटा ऐसा होना चाहिए कि ये पार्टिकल जो है, ये पार्टिकल इसको इस तरफ अपनी तरफ अट्रैक्ट करे इस डायरेक्शन में, ठीक है, इस तरफ लगाए एफ डैश फोर्स, ठीक है, एफ डैश, और इस एफ डैश की वैल्यू क्या होनी चाहिए रूट थ्री एफ के इक्वल, ठीक है। ये हमें करना बस एफ डैश को रूट थ्री एफ के इक्वल करना है, तो हम रूट थ्री एफ को इक्वल करेंगे किसके, एफ डैश के। अब root three F, root three F, F क्या है इसका, इस पे फोर्स, और यहाँ पे मान लो बेटा ये डिस्टेंस सपोज ए है, डिस्टेंस ये डिस्टेंस ए है, मतलब एवरी डिस्टेंस ए है, तो यहां से अगर अपन इसे परपेंड डालें तो एक राइट एंगल ट्राइंगल बन रहा है, ये राइट एंगल ट्राइंगल। तो बेटा यहां से जो लेंथ आती है, ये लेंथ, इसको मैं अगर आर बोलूं तो इस आर की वैल्यू आती है ए अपॉन रूट थ्री, ठीक है, r is equal to A upon root three होती है लेंथ ये। तो यहाँ से पहले एफ रखेंगे तो एफ के लिए डिस्टेंस ए लेंगे, मतलब के Q square upon A square, ये रख दिया अपन ने K Q square upon A square. अब ये एफ डैश फाइंड करना है तो के क्यू क्यू अपॉन ये डिस्टेंस स्क्वायर, इसका स्क्वायर करोगे तो ए बाई रूट थ्री का स्क्वायर क्या बन जाएगा, ए स्क्वायर अपॉन थ्री, ठीक है। अब यहाँ पे इसको इधर मल्टीप्लाई करोगे तो रूट थ्री से कट जाएगा तो वन अपॉन रूट थ्री ये बनेगा रिजल्ट, ठीक है। तो यहाँ से किसका निकालना है, क्यू अपॉन क्यू, तो यहाँ से क्यू अपॉन क्यू अगर आप निकालते हैं small Q upon capital Q, क्योंकि एक क्यू तो कट गया ना, ये एक क्यू कट गया, के से के कट गया, ए स्क्वायर से ए स्क्वायर कट गया, तो इस क्यू को नीचे ले आओ, इसको उधर भेज देंगे तो one by three into root three करेंगे तो वन बाई रूट थ्री बन जाएगा, वन बाई रूट थ्री। तो वन बाई रूट थ्री किस ऑप्शन में, सेकंड में, तो इसका यह आ जाएगा इसका सेकंड आंसर one upon root three, ठीक है। ऐसे अपन कैलकुलेट कर सकते हैं। चलो अब आते हैं आगे इस पे नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर 18। क्वेश्चन नंबर 18 क्या है, एक सिलेंडर है, इसकी लेंथ एल है, रेडियस बी है, ठीक है। और बच्चों यहाँ पे हमने एक्स अक्ष के अनुरूप इस पे इलेक्ट्रिक फील्ड लगा रखा है 200 आई कैप। तो हमसे कह रहा है कि सिलेंडर के बाईं सिरे से कितना फ्लक्स निकलेगा लेफ्ट साइड से, ठीक है। तो ये सिलेंडर इस तरह से देखो, यहाँ पे जो सिलेंडर के बारे में बता रखा है, इस तरह का सिलेंडर है, ठीक है। इससे बच्चों एक सिलेंडर का दे रखा है ये सिलेंडर। अब यहाँ पे इसमें electric field constant electric field है और ये बाईं साइड वाला फ्लक्स इससे निकालना है अपन को। तो यहाँ पे देखो इसमें इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन किस तरफ है, इस तरफ। ये इलेक्ट्रिक फील्ड इस डायरेक्शन में ई वेक्टर है, ई वेक्टर, ठीक है। और इसकी वैल्यू कितनी है, 200, आई कैप दे रखी 200। तो मतलब यहाँ पे जो फ्लक्स, ये जो सरफेस बेटा इसमें ई वेक्टर इसमें एंटर कर रहा है, ई इस तरफ है इसमें, और इसका जो एरिया वेक्टर है सरफेस के परपेंडिकुलर एरिया वेक्टर किधर है इसका, इस तरफ, एरिया वेक्टर इस तरफ है। तो दोनों में एंगल कितना है, 180 डिग्री। तो हम फ्लक्स जो रखते हैं फाई इक्वल टू क्या होता है, E A cos theta, E A cos theta, ठीक है। तो ई तो रख दें, ई तो कितना है 200, ठीक है। ए को रख देंगे पाई आर स्क्वायर, मतलब पाई बी स्क्वायर की रेडियस की बी है, ठीक है। एंड बच्चों थीटा, थीटा यहाँ पे 180 डिग्री है, कॉस 180 की वैल्यू क्या होती है, माइनस वन। तो कौन सा आंसर मैच कर रहा है इसमें, फोर्थ, ये आ जाएगा इसका answer fourth, minus two hundred pi B square. Okay, चलो अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 19 पे। देखो क्वेश्चन नंबर 19 क्या कह रहा है आपसे, ये रहा, कह रहा है कि एक गॉसियन सरफेस दिखा रखी है और यहाँ पे कुछ चार्ज पार्टिकल रखे हैं कि आपको बताना है कि पी पॉइंट पे जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो किन किन की वजह से होगा। अब बच्चों यहाँ पे पी पॉइंट के आसपास जितने भी चार्ज हैं सबका अपना अपना फील्ड अप्लाई होगा, उसी का रिजल्टेंट फील्ड होगा पी पॉइंट पर, ठीक है। तो पी पॉइंट पे जो फील्ड होगा इन सभी का रिजल्टेंट के इक्वल होगा। जैसे मान लो सारे चार्ज, मान लो सपोज पॉजिटिव है, सारे चार्ज पॉजिटिव है तो Q1 की वजह से फील्ड आएगा इस तरफ, देखिए कह रहा हूं मैं, यहाँ पे जो फील्ड आएगा तो किस किस तरह से, मान लो सारे चार्ज पॉजिटिव है तो उस Q1 की वजह से फील्ड आएगा इस तरफ, ये E1, ठीक है, E1 इस तरफ आएगा, Q2 की वजह से फील्ड आएगा इस तरफ, ये E2 आएगा, ठीक है, Q3 की वजह से फील्ड आएगा इस तरफ, येलो, ये E3, ठीक है, Q4 की वजह से फील्ड आएगा कुछ इस तरफ, ये। तो नेट जो इलेक्ट्रिक फील्ड है इन सबके रिजल्टेंट के इक्वल होगा, मतलब सारे के सारे रेस्पॉन्सिबल है इलेक्ट्रिक फील्ड के लिए, ठीक है। चलो अब आते हैं आगे क्वेश्चन नंबर 20 पे। क्वेश्चन नंबर 20 पे, क्वेश्चन नंबर 20 ये रहा क्वेश्चन नंबर 20 आपसे क्या कह रहा है, देखिए क्वेश्चन नंबर 20 पढ़े, यहां से कह रहा है electric flux from a cube of edge L is phi, ठीक है, क्यूब है, इसकी एवरी साइड आपको एल दे रखी है और इससे क्रॉसिंग फ्लक्स आपको कितना बताया, फाइव बता रखा है, ठीक है, मतलब कुछ इस तरह से ये कोई क्यूब है, ठीक है, एक क्यूब है, इससे क्रॉसिंग फ्लक्स फाइव है, तो मान लो इसके अंदर कोई चार्ज रखा हुआ है, ये चार्ज क्यू, ठीक है, यहां से फ्लक्स फाइव क्रॉस हो रहा है। अब यहां से फाइव इक्वल टू अपन जानते हैं, फाइव इक्वल टू क्या होता है बेटा, Q net upon epsilon naught, Q net upon epsilon naught, ठीक है। अब यहां से आपसे कह रहा है कि इसकी साइड को अपन ने डबल कर दिया, पहले साइड ये थी, अब आपने साइड येलो बड़ी कर दी, और तो साइड को बड़ी कर दी एक तो, ठीक है, तो साइड को बड़ी करने से कोई फर्क तो पड़ेगा नहीं, ठीक है, क्योंकि हम देख रहे हैं फाइव केवल किस पे डिपेंड कर रहा है, ओनली क्यू नेट पर, ठीक है, ये साइज पे डिपेंड कर ही नहीं रहा। अब बच्चों फिर आपने क्या कि चार्ज को भी आधा कर दिया, ठीक है, चार्ज को अपन ने आधा कर दिया है तो यहाँ पे फ्लक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी, हाफ हो जाएगी, तो यहाँ से क्या जाएगा रिजल्ट, फाइव बाई टू, ठीक है। एज को डबल किया उससे कोई फर्क नहीं पड़ा, चार्ज को अपन ने यहाँ पे हाफ कर दिया तो फ्लक्स की वैल्यू भी हाफ हो जाएगी, ठीक है। तो क्या आ गया आंसर, थर्ड। ओके चलो अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर 21, ये रहा क्वेश्चन नंबर 21, क्या कह रहा है देखिए आपसे क्वेश्चन 21। क्वेश्चन 21 बच्चों इस तरह से प्लेट देखा रखी है, ठीक है, ये आपसे क्या है कि एक बड़ी आवेशित प्लेट दे रखी है, दोनों और इलेक्ट्रिक फील्ड इस तरह से 8 वोल्ट पर मीटर एंड 12 वोल्ट पर मीटर, ठीक है। अब देखिए आप एक चीज जानते हैं कि कोई भी एक चार्ज शीट है इस तरह से, ये जो आवेशित प्लेट है इसकी वजह से जो इलेक्ट्रिक फील्ड होता है क्या होता है, sigma upon two epsilon naught, ठीक है, यूनिफॉर्म होता है sigma upon two epsilon naught, वो इधर भी होगा वो इधर भी होगा, लेकिन यहाँ तो अलग अलग दे रखे इलेक्ट्रिक फील्ड। अब अलग अलग है इसका मतलब बाहर से जरूर कोई ना कोई एक एक्स्ट्रा फील्ड यहाँ पे अप्लाई हो रहा है, ठीक है। तो बच्चों वो फील्ड किस तरह से होगा, देखिए यहाँ पे, यहाँ पे इस फील्ड के बारे में अपन बात करें, देखो उधर। अब बच्चों यहाँ पे इसमें देखो ये सपोज इस तरफ यहाँ पे इस प्लेट का देखो, इस प्लेट का फील्ड तो यहाँ पे इस तरफ होगा ये, और यहाँ पे होगा इस तरफ, ये क्या है फील्ड ऑफ प्लेट ई, जिसकी वैल्यू क्या होती है sigma upon two epsilon naught. और बाहर से अपन ने फील्ड अप्लाई कर रखा है, इस तरफ अप्लाई कर रखा है सपोज, क्योंकि देखो इधर की वैल्यू ज्यादा है ना, इसलिए मैंने इधर शो किया ये, क्योंकि ये वैल्यू 12 है ई। तो बेटा यहाँ पे अब देखो इस तरफ जो वैल्यू ई, इसको मैंने ई बार बोल दिया, मैंने ई बार, तो यहाँ पे देखो ई प्लस ये ई बार प्लस ई, इन दोनों का सम करें तो वैल्यू कितनी बन रही है 12।
ठीक है, ई बार प्लस ई की वैल्यू 12 फॉर्म में आ रही है और यहां से ई बार माइनस ई इसकी जो वैल्यू आ रही है ये कितनी है, 8 है। ठीक है, ई बार प्लस ई 12 है and E bar minus E यहाँ पे 12 आ रहा है, 8 आ रहा है। तो अब बच्चों हमसे पूछा क्या है, हमसे यहाँ पे पहले अपन देखें इस प्लेट का जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगा वो क्या होगा, तो दोनों को माइनस करें अपन तो उसको सब्ट्रैक्ट करेंगे तो माइनस करने पे क्या आएगा, देखिए ये माइनस किया तो अपन ने ये तो कट गया, तो कितना है two E is equal to four, two E is equal to four. अब यहां से ई क्या होता है, sigma upon two epsilon naught is equal to four, तो टू से टू काट दो तो सिग्मा इज इक्वल टू कितना हो गया, फोर एप्सिलॉन नॉट. तो sigma is equal to four epsilon naught कौन सा ऑप्शन है, ये सेकंड। ठीक है, ये आ जाएगा क्योंकि हमसे ही तो पूछा इसने वैल्यू ऑफ सिग्मा, आवेश घनत्व बताना है क्या होगा, फोर एप्सिलॉन नॉट. ठीक है, चलो अब आते हैं आगे अगले क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर 22 पे। देखिए क्वेश्चन नंबर 22 क्या कह रहा है आपसे, ये रहा क्वेश्चन नंबर 22। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 22 को पढ़े। यहाँ पे आपसे कह रहा है कि एक ऋणात्मक आवेशित जल की बूंद है, इसकी रेडियस are है जो कि ठीक है सब इसका घनत्व रो है और ये लटकी हुई साम्य अवस्था में इलेक्ट्रिक फील्ड में, तो विद्युत क्षेत्र का परिमाण बताना है। तो जब भी कोई ड्रॉप मतलब इक्विलिब्रियम कंडीशन में होती है तो उसका वेट mg का लगता है नीचे, तो हमें इसको बैलेंस करने के लिए क्यू ई का लगाना पड़ेगा ऊपर की तरफ। ठीक है, तो साम्य अवस्था में बैलेंस कंडीशन में mg बराबर क्या करेंगे, क्यू ई। ठीक है, तो यहां से हम देखें mg को आपको बराबर करना है किसके, क्यू ई के बराबर करना है। ठीक है, अब यहाँ पे हमें रेडियस एंड डेंसिटी दे रखी है, तो m को अपन क्या रख दें, m की जो वैल्यू है m को पुट कर देंगे वॉल्यूम इंटू डेंसिटी, मतलब four upon three pi r cube, ये तो वॉल्यूम हो गया। ठीक है, four upon three pi r cube volume into density रख दी rho g is equal to Q E. हमसे क्या पूछा, find out electric field, E निकालना है आपको, तो ई निकालना है तो क्यू को डिवाइड कर दो। ठीक है, तो कौन सा ऑप्शन हो जाएगा फोर बाई थ्री के फॉर्म में, तो यहाँ पे ये आ जाएगा फोर्थ आंसर आ जाएगा इसका। ठीक है, four by three pi r cube rho g upon Q, ये ई निकाल लेंगे यहाँ से अपन। ओके, चलो अब आगे आते हैं क्वेश्चन नंबर 23 पर। देखिए क्वेश्चन नंबर 23 ये रहा, आपसे कह रहा है कि एक एल्यूमिनियम का ब्लॉक है, ठीक है, एक एल्यूमिनियम मतलब एक मेटल का ब्लॉक है, ठीक है, इसके अंदर एक कैविटी है, मतलब एक छेद कर रखा है इसके अंदर, कैविटी है इसके अंदर, और फिर कह रहा है कि यहाँ पे, यहाँ पे इस ब्लॉक पर हमने ऊपर की तरफ वर्टिकल डायरेक्शन में इलेक्ट्रिक फील्ड लगा रखा, अप्लाई कर रखा है, तो इसके अंदर जो कैविटी है उसके अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड के बारे में बताना है क्या होगा। तो बच्चों देखो इस तरह से कोई ब्लॉक है ये, ठीक है, अंदर कोई कैविटी है, इसके अंदर एक कैविटी है। अब अपन जानते हैं मेटल के अंदर कोई कैविटी होती है, जब उसे फील्ड अप्लाई करते हैं या आप उसमें फील्ड अप्लाई करोगे फील्ड, तो इस कैविटी के अंदर ई कितना होगा, जीरो, क्योंकि अंदर कोई इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस नहीं जाएंगी, तो कैविटी के अंदर कोई इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं होगा। ठीक है, तो कौन सा आंसर आएगा इसका, थर्ड। ठीक है, गुहा में विद्युत क्षेत्र नहीं है। ठीक है, चलो अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 24। चलो 24 देखिए क्या है क्वेश्चन नंबर 24, इसको देखते हैं, ये भी अच्छा क्वेश्चन है। क्या कह रहा है देखो 24 में यहाँ पे ये इस तरह से मेटल प्लेट्स हैं और फिर आपसे अगर इनको अगर अपन कनेक्ट कर दें तो कनेक्ट करने के बाद यहाँ पे चार्ज कितना और किस तरफ फ्लो का ये बताना है। तो बेटा हमें पहले यहाँ पे चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन करना पड़ेगा कि अभी सभी प्लेटों पे कितना कितना चार्ज आ रहा है। तो वो कैसे करते हैं, यहाँ पे बेटा देखो ये क्यू है, मतलब इसको वन लेते हैं, वन, ये टू, ये माइनस थ्री और ये फोर, ऐसे अपन सोच लेते हैं। चलो टोटल ये वन है, इसका हाफ हाफ कर दें दोनों तरफ, इस तरफ भी कितना जाएगा हाफ, इधर भी कितना जाएगा हाफ, दोनों तरफ हाफ हाफ चार्ज आ गया क्योंकि दो सरफेस होती है, left side right side equal equal charge दोनों सरफेस पर जाएगा। ये टू है तो यहाँ पे वन आ गया, इधर भी वन आ गया, ठीक है। फिर यहाँ पे कितना है माइनस थ्री, तो माइनस थ्री बाई टू इधर आ गया, माइनस थ्री बाई टू इधर आ गया, ठीक है। और ये माइनस फोर है तो माइनस टू इधर आ जाएगा, माइनस टू इधर आ जाएगा। ये अपन ने पहले इनके चार्ज को इक्वल इक्वल डिवाइड कर दिया दोनों सरफेस पे। अब हमें कहां पे फाइंड करनी वैल्यू ऑफ चार्ज, हमें इस ए और बी पे निकालनी है। तो चलो पहले इस ए पे निकालें। तो बेटा देखो ए पे इसके आसपास जितने भी नेबर्स हैं उनका इस पे, इस पे इंडक्शन होगा। तो देखिए ए के सामने ये चार्ज इसका इंडक्शन होगा वन बाई टू का, तो सामने one by two, one by two का इंडक्शन करेंगे, यहाँ पे कितना आएगा माइनस वन बाई टू और यहाँ आएगा प्लस वन बाई टू, ठीक है। ऐसे ही अब यहाँ पे इस माइनस थ्री बाई टू का करें इंडक्शन, एक तो कर दिया, तो किस करना है, मतलब इस प्लेट पे निकाले ना, इस पे ए, इस ए, बीच वाली प्लेट पे निकाल रहे हैं, सेकंड वाली प्लेट पे, तो पहले तीसरे और चौथे तीनों का हमें इंडक्शन करना है, ठीक है। सेकंड पे निकाल रहे हैं, फर्स्ट थर्ड एंड फोर्थ तीनों का इंडक्शन करना है। पहले इसका किया मैंने, इसके सामने वन बाई टू था, इसका इधर आ गया माइनस वन बाई टू, तो प्लस वन बाई टू आ गया, ठीक है। अब यहाँ पे इसमें देखिए, यहाँ पे ये माइनस थ्री बाई टू है, इसका इंडक्शन करेंगे, इधर आएगा प्लस थ्री बाई टू, यहाँ आएगा माइनस का थ्री बाई टू, ठीक है, ये हो गया। अब इसका करें, यहाँ माइनस टू है, माइनस टू का इंडक्शन करेंगे, यहाँ आएगा प्लस टू, यहाँ आएगा माइनस टू, ठीक है। ये तो अपन ने किस पे इंडक्शन दिखाए, ए पर, ठीक है। तो ए पर इंडक्शन दिखाए तो ए पे देखिए इस साइड में, ये जो ए की वाली साइड आपको दिख रही है, इस साइड पे टोटल चार्ज कितना आ गया, यहाँ पे ये जो इस पे टोटल चार्ज अपन निकालें तो क्यू कितना जाएगा, सबको ऐड करिए, यहाँ पे one by two and three by two कितना हो गया, two, two plus two four, four and one five, तो क्या हो गया उस पे फाइव आ गई, ये तो आ गया प्लस फाइव, मतलब फाइव क्यू हो गया तो, ठीक है। अब यहाँ पे देखें, अब इस माइनस थ्री क्यू वाली प्लेट पर करते हैं इंडक्शन, मतलब तीसरी प्लेट पर इंडक्शन कर रहे हैं, तो फर्स्ट सेकंड एंड फोर्थ तीनों प्लेट का इंडक्शन देखेंगे। तो पहली प्लेट का देखिए आप वन बाई टू है, तो इसके सामने आएगा माइनस वन बाई टू, यहाँ जाएगा प्लस वन बाई टू, ठीक है। फिर इस प्लेट के सामने यहाँ पे वन है ना, ये इस प्लेट का वन है, तो इस वन की वजह से यहाँ पे इंडक्शन होगा माइनस वन, यहाँ जाएगा प्लस वन, ठीक है, फिर इधर वाली प्लेट का माइनस टू है, इस माइनस टू का इंडक्शन देखें, यहाँ पे आएगा प्लस टू, यहाँ आएगा माइनस टू। अब देखिए ये जो प्लेट है इसके टोटल मतलब बी वाली साइड पे टोटल चार्ज कितना है इसको निकालें। तो देखो यहाँ पे कितना है minus three by two and minus one by two करेंगे तो कितना आएगा minus two, minus two and minus one minus three, minus three and minus two minus five, ये हो गया माइनस का फाइव क्यू। ठीक है, अब इन दोनों को हम वायर के थ्रू कनेक्ट कर रहे हैं, तो वायर के थ्रू कनेक्ट करेंगे, एक प्लस क्यू चार्ज है एक माइनस क्यू चार्ज है, मिलके न्यूट्रल हो जाएंगे। तो इसका मतलब यहां से plus Q plus five Q किधर जाएगा, ए से बी की तरफ, तो क्या जाएगा answer five Q from B to A. ठीक है, दोनों मिलके न्यूट्रल बन जाएंगे, इसलिए फाइव से क्यू यहां से ए से बी की तरफ जा रहा है। ठीक है, ये आ गया रिजल्ट। चलो अब आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 24 के बाद क्वेश्चन नंबर 25। देखिए क्वेश्चन नंबर 25 क्या है, तो देखिए क्वेश्चन नंबर 25 आपसे क्या कह रहा है, इसको समझें। देखो जो क्वेश्चन 25 में आपसे कह रहा है कि एक आर त्रिज्या का बड़ा चालक गोला है, ठीक है, इसे क्यू आवेश पर इसको आवेशित किया है, ठीक है, फिर आर डैश त्रिज्या का अदर जो कंडक्टर है इसके साथ अपन इसको संपर्क में करा रहे हैं और उसके बाद फिर अलग कर लेते हैं, तो इन पे न्यू चार्जेस क्या होंगे। तो जब भी बच्चों टू कंडक्टर्स को आपस में टच करते हैं तो टच करने पे हम जानते हैं दोनों चार्ज पे एक से दूसरी तरफ चार्ज फ्लो होता है और दोनों पे क्या चीज सेम होती है, वोल्टेज। ठीक है, फाइनली दोनों पे पोटेंशियल सेम होता है। तो देखो यहाँ पे क्या सेम हो जाएगा, V, V is equal to same. तो finally V is equal to same, तो V is equal to आप जानते हैं के क्यू अपॉन आर होता है, ये सेम होगा। तो यहां से Q is proportional to क्या है, R। मतलब चार्ज का जो डिस्ट्रीब्यूशन होगा दोनों स्फीयर्स पे, मतलब आवेश का जो बंटवारा होगा वो किस अनुपात में होगा, R के अनुपात में। तो छोटे वाले गोले पे मतलब आर डैश वाले पे निकालेंगे मान, तो यहां से Q dash का मान क्या आएगा, total Q into R dash upon R plus R dash. ठीक है, क्योंकि छोटा वाला कौन है, आर डैश त्रिज्या वाला है, तो क्योंकि समानुपाती आ रहा है आर, तो आर क्यू डैश निकालेंगे तो ऊपर आर डैश आ जाएगा। तो कौन सा आंसर आ गया ये, ये आ गया fourth, Q R dash upon R dash plus R. आगे समय चलो आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 26। देखिए क्वेश्चन नंबर 26 क्या कह रहा है आपसे, क्वेश्चन नंबर 26 देखो यहाँ पे कह रहा है कि दो माइक्रोकूलम के आवेश को ए से बी तक ले आते हैं तो विद्युत क्षेत्र द्वारा किया गया कार्य 50 माइक्रोजूल है, मतलब वर्क डन बाय फील्ड। ठीक है, तो बच्चों एक चीज अपन जानते हैं यहां से वर्क डन, ठीक है, work done by us, work done by us क्या होता है, ए से बी तक की बात करें, ठीक है, ए से बी तक अपन ले जा रहे हैं, ए टू बी, ए से बी तक अगर आप किसी को ले जा रहे हो, ए से बी तक ले, तो वर्क डन बाय अस जो होता है ये होता है Q V B minus V A, okay, V minus V A. But अगर वर्क डन बाय फील्ड की बात करें, वर्क डन बाय फील्ड, Work done by field की जो वैल्यू होती है उस केस में यहाँ पे ये नेगेटिव हो जाता है, मतलब minus Q into V minus V है, या माइनस को अंदर ले जाएं तो अंदर ले जाएंगे तो क्या हो जाएगा, V B V A minus V B, ठीक है। अब बेटा आप work done by electric field हमें कितना दिया, 50 माइक्रोजूल, ये हमें गिवन है 50 माइक्रोजूल गिवन है, ठीक है। और चार्ज हमें कितना गिवन है यहाँ पे ट्वेंटी, टू माइक्रोकुलाम, तो ये 2 माइक्रोकुलाम की फॉर्म में, तो V A minus V B, ठीक है। तो माइक्रो से माइक्रो कट जाएगा, ठीक है, तो माइक्रो से माइक्रो कट गया, टू से फिफ्टी ट्वेंटी फाइव टाइम्स कट जाएगा, तो twenty five is equal to V A minus V B, ठीक है। तो यहां से पोटेंशियल डिफरेंस तो कितना है 25 वोल्ट, और पूछा है उच्चतम विभव किसका है, तो किसका है बेटा, V A minus V positive आ रहा है, इसका मतलब वी ए बड़ा है, क्या आएगा answer A. 25 volt potential difference है, जो कि हम देख रहे हैं वी ए माइनस वी बी का मान धनात्मक आ रहा है, पॉजिटिव आ रहा है, इसका मतलब वी ए का मान ज्यादा है, ठीक है। चलो क्वेश्चन नंबर 26 के बाद देखें क्वेश्चन नंबर 27, ठीक है। क्या है देखो क्वेश्चन नंबर 27, देखिए इसमें आपसे small conducting sphere radius A carrying a charge plus Q, ठीक है। एक छोटा स्फीयर है, इसकी रेडियस कितनी है बेटा, इसकी रेडियस ए है, इसकी रेडियस ए है, इस पे चार्ज कितना है, क्यू है, प्लस क्यू, ठीक है। और दूसरा एक और कंडक्टिंग शेल के अंदर रखा हुआ है, ठीक है, इस तरह से इसकी रेडियस बी है, ठीक है, इसकी रेडियस बी आपको दे रखी है, और इस पे चार्ज कितना है, माइनस क्यू, ठीक है, इस पे चार्ज माइनस क्यू है। अब कोई कह रहा है कि अदर पॉइंट सी है जो कि इन दोनों के बीच में है कहीं ना कहीं, ये डिस्टेंस बता रहे सी, तो यहाँ पे हमें क्या बताना है कि इसमें पोटेंशियल क्या होगा ना, यहाँ पे इस जगह ये कोई पॉइंट सी है, यहाँ पे आपको पोटेंशियल फाइंड करना है, ठीक है, ये डिस्टेंस की सी दे रखी है। तो बेटा इसमें वोल्टेज निकालेंगे सी पॉइंट पोटेंशियल, तो यहाँ पे देखिए अंदर वाले स्फीयर के तो बाहर है, ठीक है, ये जो स्फीयर है इसके तो आउटसाइड में है, तो छोटे स्फीयर के लिए तो वी आउट वाला फॉर्मूला लगाना पड़ेगा। वी आउट का आता है K Q upon distance from centre, तो डिस्टेंस फ्रॉम सेंटर कितनी है, सी है, ये लगा दिया, और चार्ज कितना है, प्लस क्यू, तो प्लस क्यू रख दिया। अब उसके बाद फिर देखो ये बड़े वाले स्फीयर के लिए सी पॉइंट अंदर है, अब अंदर होता है तो अंदर जो फॉर्मूला होता है वी इन वाला फॉर्मूला हम जानते हैं, अंदर स्फीयर के अंदर जो पोटेंशियल है वो सरफेस के बराबर ही होता है, मतलब के क्यू अपॉन रेडियस के बराबर। तो यहाँ पे के क्यू अपॉन रेडियस कर देंगे तो क्यू तो माइनस क्यू है और इसकी रेडियस कितनी है, बी है। तो देखो के क्यू अपॉन सी और ये के क्यू कॉमन निकाल लोगे तो वन अपॉन बी माइनस ये आ जाएगा आंसर, फोर्थ आ जाएगा, ठीक है। तो के कॉमन निकालो, Q upon C minus Q upon B, मतलब फोर्थ आंसर। ओके चलो अब आते हैं आगे क्वेश्चन नंबर 28 पर। देखिए क्वेश्चन 28 क्या कह रहा है आपसे, देखो उधर क्वेश्चन 28 में आपसे क्या बोला, ध्यान समझना। At a point in space the electric field points towards north, ठीक है, इलेक्ट्रिक फील्ड किधर है, टुवर्ड्स नॉर्थ, नॉर्थ डायरेक्शन में इलेक्ट्रिक फील्ड है, ठीक है। तो यहाँ पे नॉर्थ डायरेक्शन में इलेक्ट्रिक फील्ड बना दिया अपन ने, येलो, ये इलेक्ट्रिक फील्ड बना दिया अपन ने, नॉर्थ डायरेक्शन में इलेक्ट्रिक फील्ड है, ठीक है, अब यहाँ पे आपसे कह रहा है किस के अनुदिश, किस दिशा में यहाँ पे पोटेंशियल डिफरेंस जीरो होगा, मतलब rate of change in rate of change of potential will be zero. तो बेटा देखो यहाँ पे अगर मैं इस तरह की लाइनें बनाऊं ये, तो ये क्या होंगी, इक्वी पोटेंशियल सरफेस होंगी, ईपीएस। ठीक है, तो यहाँ पे जितना पोटेंशियल होगा उतना यहाँ पे होगा। तो यहाँ से अगर आप जाओगे तो यहाँ से अपने जाने पे वी क्या मिलेगा आपको, constant, V is equal to constant potential, क्योंकि ये इक्वी पोटेंशियल सरफेस होगी। तो हम यहाँ से ये ईस्ट वेस्ट डायरेक्शन में जाएंगे, ईस्ट वेस्ट डायरेक्शन में जाएंगे तो वहां पे पोटेंशियल हमें कांस्टेंट फील होगा, मतलब उस पर परिवर्तन ही नहीं होगा। तो क्या जाएगा आंसर, ईस्ट वेस्ट। ठीक है, ये जाएगा इसका रिजल्ट। ओके, चलो अब आते हैं आगे क्वेश्चन नंबर 29 पे। क्वेश्चन 29 ये रहा, देखिए क्वेश्चन 29 क्या है। यहाँ बच्चों इसमें आपसे बोल रहा है कि जो वोल्टेज है, ठीक है, विभव है, वो इस रिजल्ट के अनुसार बदलता है। ठीक है, और आपको इलेक्ट्रिक फील्ड बताना है, ठीक है, 1 metre and y is equal to 1 metre पे इलेक्ट्रिक फील्ड बताना है। तो यहाँ पे हम जो जानते हैं ना वो पार्शियल डिफरेंशियल वाला जो फॉर्मूला होता है, आंशिक अवकलन वाला, E is equal to minus del V upon del x I cap plus del V upon del y j cap plus del V upon del z k cap, उसी का आपको यूज करना है। ठीक है, तो यहाँ से अपन देखें इसमें पहले del V upon del x निकालते हैं, क्या आएगा del V upon del x, मतलब वोल्टेज का एक्स के रेस्पेक्ट में डिफरेंशियल, तो हाफ, तो y को यहाँ पे क्या लेना है, कांस्टेंट लेना, तो y स्क्वायर का डिफरेंशियल जीरो हो गया, माइनस फोर एक्स का फोर हो गया। ठीक है, तो क्या है ये माइनस का टू, ये del V upon del x आपने फाइंड किया कितना है बेटा, ये माइनस टू निकल गया है। ठीक है, अब del V upon del y find करें, del V upon del y, तो y के रेस्पेक्ट में करेंगे इसका डिफरेंशियल, तो हाफ, ठीक है, तो वाई स्क्वायर का तो टू वाई और एक्स का हो जाएगा जीरो। ठीक है, तो कितना है ये y, y की अब यहाँ वैल्यू पुट कर दो, कितनी y की वैल्यू तो वन, तो y की वैल्यू वन रख देंगे, ये लो। अब यहाँ पे E vector, E vector is equal to क्या होता है, माइनस, ठीक है, फिर ब्रैकेट में del V upon del x I cap, तो यह माइनस टू आई कैप, ठीक है, del V upon del x I cap plus del V upon del y j cap, मतलब वन जे कैप, तो ये रख दिया अपन ने del V upon del x I cap, del V upon del y j cap, तो माइनस को अंदर मल्टीप्लाई कर देंगे तो two i cap minus j cap, तो कौन सा आंसर आ रहा है, two i cap minus j cap, ये रहा third answer, two i cap minus j cap, ये आ जाएगा result two i cap minus j cap. Okay, तो ऐसे अपन सॉल्व कर सकते हैं इसको। चलो अब आ गए हैं अगले क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर थर्टी पे। देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी ये रहा, क्वेश्चन नंबर थर्टी मैं आपसे कह रहा कि एक आवेशित कण क्यू है, स्थिर वी चाल से एक स्थिर आवेश कण क्यू की ओर प्रक्षेपित कर रहे हैं उसको, ठीक है, मतलब चार्ज पार्टिकल क्यू को अपन शॉर्ट कर रहे हैं, ठीक है, किस तरफ, अनदर चार्ज पार्टिकल क्यू जो कि रेस्ट कंडीशन में, ठीक है, with speed v, approach Q up to closest distance r, minimum approach distance आपको फाइंड करनी है, ठीक है। क्लोजेस्ट अप्रोच डिस्टेंस के लिए अपना करते हैं, जब भी कोई पार्टिकल पास आ रहा है, ठीक है, धीरे धीरे उसकी स्पीड कम होती जाती है, ठीक है, स्पीड कम होने पर उसकी जो काइनेटिक एनर्जी है वो चेंज होती है, किसमें, पोटेंशियल एनर्जी में। तो के ई में लॉस हो रहा है, पोटेंशियल एनर्जी में गेन हो रहा है, तो क्या अप्लाई कर दें, के ई लॉस, K E loss equal to PE gain, K E loss equal to PE gain का आप यूज करेंगे, मतलब काइनेटिक एनर्जी में हानि is equal to potential energy में वृद्धि, ठीक है। तो यहाँ पे हाफ एम वी स्क्वायर ये लिख दिया मैंने, के ई लॉस तो half M V square and potential energy gain, ठीक है। पोटेंशियल एनर्जी गेन क्या अप्लाई करेंगे, K Q one Q two upon R, तो K Q Q upon R. बस यहाँ से आपको आर निकालना है, तो यहाँ से आर निकाल लेंगे तो क्या हो जाएगा, ये two K Q Q upon M V square, ठीक है। तो कौन सा आंसर आ रहा है देख लो इसके अंदर, ये फोर्थ आंसर नजर आ रहा है मेरे को, तो ये two K Q Q upon M V square. Okay, that's all. Now अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 31। 31 क्वेश्चन नंबर 31 पे आइए, क्या कह रहा है 31 आपसे, देखो उधर यहाँ पे कह रहा है टू इलेक्ट्रिक डायपोल्स हैं, एक का मोमेंट पी और एक का 64p है, ठीक है। दोनों एक दूसरे के अपोजिट मुंह करके रखे हुए हैं और उनके बीच की डिस्टेंस 25 सेंटीमीटर है, मतलब इस तरह से ये एक पी है, ठीक है, और एक यहाँ पे इधर ये 64p है, 64p ये दो हैं, ठीक है। अब बेटा यहाँ पे दोनों के बीच की डिस्टेंस आपको दे रखी है, कितनी है डिस्टेंस, यहाँ पे डिस्टेंस 25 सेंटीमीटर, ये डिस्टेंस आपको दे रखी है 25 सेंटीमीटर आपको गिवन है, ठीक है। आपसे कहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो का ये बताना है, डिस्टेंस फ्रॉम पी यहाँ से निकालनी है। मान लो बेटा यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो है, ये डिस्टेंस, ये डिस्टेंस एक्स है, तो बेटा इसकी वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड तो आएगा इधर, ठीक है E1, इसकी वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड आएगा इधर E2, ठीक है। हमें दोनों के मैग्नीट्यूड्स बराबर करने हैं तो नेट अपने आप जीरो जाएगा, तो क्या कर दो E1 बराबर E2, ठीक है। तो E1 इसकी वजह से फील्ड है, क्या होता है एक्सिस पर जो फील्ड होता है two K P upon R cube, पढ़ा ही होगा बचपन में आपने, two K P upon R cube मतलब एक्स क्यूब, ठीक है, is equal to, अब इसका रखेंगे तो टू के सिक्सटी फोर पी, ठीक है, अपॉन डिस्टेंस कितनी इधर से ट्वेंटी फाइव माइनस एक्स से, ट्वेंटी फाइव माइनस एक्स करना है अपन को, ठीक है। तो यहां से आप देखो यहाँ पे के टू के से टू के कट गया, पी से पी कट गया, दोनों तरफ हम क्या करें क्यूब रूट करते हैं, क्यूब रूट, तो one upon x is equal to क्या जाएगा, one upon x equal to यह जाएगा सिक्सटी फोर का क्यूब रूट करोगे तो फोर आएगा और divide by twenty five minus x, ठीक है। तो यहाँ से इधर मल्टीप्लाई करते हैं, twenty five minus x equal to क्या हो गया फोर एक्स, तो यहाँ से twenty five equal to five x, तो एक्स इक्वल टू फाइव, ठीक है। तो फाइव कौन सा ऑप्शन है, ये रहा पहला आंसर, ठीक है, फर्स्ट आंसर ये फाइव, ये आ जाएगा इसका फाइव सेंटीमीटर, ऐसे अपन सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। चलो अब आते हैं इस पे अगले क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर थर्टी टू पे। देखिए थर्टी टू क्या कह रहा है आपसे, क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, 32 में आपसे कह रहा है कि यहाँ पे इस तरह से ये कई सारे चार्ज पार्टिकल रखे हैं, ठीक है, इसका हमें नेट इलेक्ट्रिक डायपोल मोमेंट निकालना है, पी नेट निकालना है, ठीक है। तो पी नेट निकालने के लिए देखो हमें इस पे डायपोल्स बनाने पड़ेंगे। तो देखो यहाँ पे डायपोल कैसे बनाए, देखो कैसे भी तीन की हेल्प से आप बना सकते हो। जैसे हम सोचो अपने आप, देखो जैसे इन तीनों की हेल्प ले अपन, ये कितना है क्यू, ठीक है, मैं इसको यहाँ से इसको मॉडिफाई कर रहा हूँ, किसको, माइनस टू क्यू को, ठीक है, माइनस टू क्यू मॉडिफाई कर रहे हैं, तो आपको दिमाग लगाने की जरूरत है ही नहीं ज्यादा। जितने ये चार्ज है ना उनके अपोजिट चार्ज सारे यहाँ लिख दो, अपने आप डायपोल बन जाएंगे। जैसे यहाँ क्यू है तो यहाँ लिख दिया मैंने एक माइनस क्यू लिख दिया, ठीक है, यहाँ माइनस टू क्यू है, यहाँ लिख दिया मैंने प्लस टू क्यू, ठीक है, यहाँ प्लस तीन क्यू है, यहाँ लिख दिया मैंने माइनस का तीन क्यू लिख दिया, ठीक है, अपने आप डायपोल बन जाएंगे। देखो इन सब का रिजल्ट निकालो, माइनस टू क्यू आएगा। देखिए इनको सबको सॉल्व कर रहे हैं, माइनस टू क्यू बन रहा है, ठीक है, अपने आप आगे वाला इसको हटा के इनकी जगह रिप्लेस कर दें। अब ये माइनस क्यू इस क्यू के साथ बनाएगा एक डायपोल। देखो कौन कौन क्या क्या बनाएंगे, ठीक है, यहाँ पे माइनस क्यू इस क्यू के साथ बनाएगा एक डायपोल, जिसकी डायरेक्शन क्या होती है हमेशा माइनस से प्लस की तरफ, ठीक है, तो एक डायपोल मोमेंट तो आएगा इस तरफ, इस डायरेक्शन में, ठीक है, माइनस क्यू से प्लस क्यू की तरफ, ठीक है, और एक माइनस थ्री क्यू से प्लस थ्री क्यू की तरफ एक आएगा, इस तरफ आएगा, ठीक है, माइनस थ्री क्यू से प्लस थ्री क्यू की तरफ, और एक है यहाँ पे प्लस टू क्यू या माइनस टू क्यू है, तो माइनस टू क्यू से प्लस टू की तरफ एक आएगा इस तरफ, ठीक है, इस तरफ आएगा एक तीसरे नंबर का। तो तीन यहाँ पे डायपोल मोमेंट आ रहे हैं, तो इनके हमें अब देखने वैल्यूज क्या क्या होंगी। देखो यहाँ पे माइनस क्यू वाले की जो वैल्यू है ये इस तरफ, ये वैल्यू, ये डिस्टेंस तो आपको दिख रही है, डिस्टेंस कितनी है बेटा, ये ये डिस्टेंस यहाँ पे तीनों की इक्वल डिस्टेंस ए ए आपको बता रखी है, ठीक है, place at distance a from origin, तो ये डिस्टेंस रूट टू ए हो जाएगी, होगी नहीं होगी, और ये डिस्टेंस क्या होगी, ये डिस्टेंस रूट टू ए, और बेटा यहाँ तक की जो पूरी डिस्टेंस आपको दिख रही है, पूरी डिस्टेंस, ये पूरी डिस्टेंस यहाँ से यहाँ तक की कितनी है, टू ए के इक्वल। चलो अब इनकी वैल्यूज पर पुट करते हैं क्या क्या है, ठीक है, ये root two a into Q, Q से इसको मल्टीप्लाई कर दो क्योंकि चार्ज कितना है यहाँ पे, इसमें क्यू है ना, तो देखिए एक तो इस तरफ आया ये रूट टू ए, तो डिस्टेंस लिखी मैंने, इसको क्यू से मल्टीप्लाई करेंगे रूट टू क्यू ए, ये लो एक तो यार है रूट टू क्यू ए, ठीक है, और बेटा ये रूट टू ए डिस्टेंस ये भी है, लेकिन इसका चार्ज कितना है थ्री क्यू, तो इसको चार्ज से मल्टीप्लाई करेंगे तो three root two Q A, इधर आ जाएगा ये three root two Q A, ठीक है, और एक इधर ये टू ए, उसका चार्ज भी टू ए, चार्ज कितना है टू क्यू, डिस्टेंस टू ए, तो कितना होगा फोर, इस तरफ आएगा ये फोर क्यू ए, ठीक है। अब यहाँ पे सारे 45 डिग्री 45 डिग्री एंगल बन रहे हैं, तो इनके कंपाउंड करके आपको सोचना है, ठीक है, तो इसका इसका करें कंपाउंड, ठीक है, इसका इधर और इधर, तो कितना आएगा cos thirty, cos 45 and sine 45, तो इससे ये रूट पड़ जाएगा, तो एक इधर आएगा क्यू ए, एक इधर आएगा क्यू ए, ठीक है, कंपोनेंट। और ऐसे इसका करें कंपोनेंट, यहाँ भी इधर करेंगे तो यहाँ भी रूट टू उड़ जाएगा, तो ये कंपोनेंट तो आएगा कितना थ्री क्यू ए, ओके, और ये कंपाउंड इधर जो आएगा ये भी कितना आएगा थ्री क्यू ए। तो अब देखिए बेटा यहाँ पे इसकी जो वैल्यू बन रही है कितनी बन रही है, ये थ्री और एक वन फोर, ये फोर, तो फोर से फोर कट गया, ठीक है, फोर से फोर तो कट गया, एक्स एक्स के अलॉन्ग तो कुछ नहीं मिलना। अब यहाँ देखें क्यू ए और ये थ्री क्यू ए, तो ऊपर क्या क्या बन रहा है टू क्यू ए बन रहा है ऊपर की तरफ, तो टू क्यू ए ऊपर की तरफ ये रहा, पहला answer two Q A J cap ये आ जाएगा इसका रिजल्टेंट। ओके, चलो अब आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 33 पर। 33 पर आते हैं। क्वेश्चन 33 क्या है देखिए, question 33, electric dipole is oscillate in uniform electric field. ठीक है, इसकी ऑक्सीलेशन आपके बारे में बोल रहा है, ऑक्सीलेशन के बारे में, और आपसे कह रहा है कि अगर डिस्टेंस डबल कर दें तो टाइम पीरियड ऑफ ऑक्सीलेशन पे क्या फर्क पड़ेगा। तो यहाँ पे टाइम पीरियड का फॉर्मूला क्या था, T is equal to 2 pi under of I upon PE, ये अपन जानते हैं। ठीक है, तो यहाँ से time period is proportional to क्या होता है, आई अपॉन पी। अब देखिए आई के अंदर भी डिस्टेंस छुपा हुआ है, डिस्टेंस की आई इज इक्वल टू अपन जानते हैं यहाँ पे टू पार्टिकल सिस्टम है, तो आई इज इक्वल टू यहाँ की तरह से क्या बन जाएगा, ये म्यू आर स्क्वायर बन जाएगा, मतलब यहाँ पे distance square. Moment of inertia यहाँ पे डिस्टेंस स्क्वायर के प्रोपोर्शनल फॉर्म में, डिस्टेंस को ए बोलता हूँ, चलो मैं ए, तो ए स्क्वायर। ठीक है, फिर पी, पी जो यहाँ पे डायपोल मोमेंट है ये भी क्या होता है, चार्ज इनटू डिस्टेंस। ठीक है, तो ये भी डिस्टेंस के प्रोपोर्शनल में, ये लो इसको भी डिस्टेंस रख दिया ए प्रोपोर्शनल में, तो क्या आएगा रूट ऑफ ए। ठीक है, रूट ऑफ ए। अब यहाँ पे time period is proportional to क्या होगा, रूट ए, और ए को हमने यहाँ पे डबल कर दिया है, तो डबल कर दिया तो कितना होगा, रूट टू टाइम्स, मतलब ये हो जाएगा 1.414 टाइम्स, इतने गुना हो गया वैल्यू। ठीक है, तो इसको 100 से मल्टीप्लाई करके देखें तो कितना होगा, जैसे मान लो पहले वैल्यू 100 थी तो अब वैल्यू कितनी होगी 141.4, मतलब 41.4% इंक्रीमेंट हो जाएगा, 41.4%। तो कौन सा ऑप्शन लगभग आ जाएगा इसका, लगभग 41% आ जाएगा इसका आंसर। ठीक है, चलो अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 33 के बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 34 पे। 34, अब ये कह रहा है कि एक इलेक्ट्रॉन गन है, इस पे पोटेंशियल डिफरेंस वी अप्लाई कर रखा है आपने। ठीक है, तो इसमें इलेक्ट्रॉन को अधिकतम वेग कितना मिलेगा ये बताना है। तो बच्चों यहाँ पे इसमें पोटेंशियल की हेल्प से हम यहाँ पे चार्ज करते हैं। ठीक है, किसी भी चार्ज पार्टिकल को वी वोल्टेज से एक्सेलेरेट किया जाए तो उस पे पोटेंशियल की वजह से काइनेटिक एनर्जी कितनी होती है, Q इंटू वी, और इसको क्या कर देंगे, हाफ एम वी स्क्वायर के इक्वल है काइनेटिक एनर्जी। ठीक है, तो यहाँ से v is equal to क्या बन गया, velocity v is equal to यहाँ जाएगा two Q capital V upon M. ठीक है, तो कौन सा आंसर आ गया, ये आ गया two E V upon M root के अंदर, क्योंकि क्यू यहाँ पे ई है। ठीक है, चलो आगे देखते हैं 34, क्वेश्चन 34 ये रहा। समविभव रेखाओं के लिए कौन सा कथन सही है बताना है। मतलब आपको इक्विपोटेंशियल लाइंस बता रखी है, ठीक है, इसलिए कौन सा स्टेटमेंट सही है इक्विपोटेंशियल लाइन के लिए ये पूछ रहा है आपसे। तो बच्चों देखो, जब भी हम यहाँ पे इक्विपोटेंशियल लाइन के अलॉन्ग मूव करते हैं तो वर्क डन के लिए क्या आएगी, जीरो आएगी। क्यों? क्योंकि इक्विपोटेंशियल लाइन पे कहीं भी कोई पॉइंट ले लो आप, सब जगह पोटेंशियल क्या आएगा, सेम। तो फिर अब उस पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक आप जाओगे, उसी लाइन पर दूसरा पॉइंट है, सब जगह पोटेंशियल सेम है, ठीक है, तो पोटेंशियल डिफरेंस जीरो आएगा, तो उसमें वर्क डन की वैल्यू भी क्या आएगी, जीरो। ठीक है, तो इसका कौन सा आंसर आएगा, तो आ जाएगा इसका आंसर फर्स्ट। ठीक है, मतलब no work done required by external force when a charge moves along equipotential line. तो जब भी हम समविभव लाइन के अनुदिश चाहेंगे तो वर्क डन जीरो आएगा, क्योंकि पोटेंशियल डिफरेंस जीरो बनेगा। ठीक है, चलो 36 पे आए।
36 आपसे कह रहा है एट आइडेंटिकल चार्ज रखे हुए, ठीक है, एक घन है, एक क्यूब है, उसके सभी कॉर्नर्स पे और एफ की एवरी साइड एल है, ठीक है। तो आप बताना है कि सेंटर पे पोटेंशियल कितना होगा, ये आप पूछ रहा है। तो बेटा देखो यहाँ पे इसमें समझे एक क्यूब है, ठीक है, एक अगर अपन क्यूब बना रहे हैं, क्यूब, ये क्यूब है। अब यहाँ पे सेंटर पे इस जगह जो सेंटर है, इस सेंटर की यहाँ से कॉर्नर से डिस्टेंस क्या होती है, देखो यहाँ से अगर अपन बनाए मेन डायगोनल, इसका जो मेन डायगोनल है इस दोनों अपोजिट कोने पे इसकी लेंथ बनती है, कितनी बनती है, रूट थ्री एल, क्योंकि एवरी साइड अगर एल है, एवरी साइड एल है, तो ये पूरी जो डिस्टेंस बनती है यहाँ से यहाँ तक की पूरी डिस्टेंस ये होती है रूट थ्री एल के बराबर, root three times of L. इसका आधा कर दें तो यहाँ से ये डिस्टेंस क्या हो जाएगी, root three by two L. तो एवरी पॉइंट यहाँ से जो चार्ज पार्टिकल है, टोटल कितने पार्टिकल्स है, एट पार्टिकल्स। तो एट पार्टिकल्स की वजह से इस ओ पॉइंट पे जो पोटेंशियल होगा V O, V O is equal to क्या जाएगा, eight times of K Q upon distance. Distance कितनी है, root three by two L, क्योंकि के क्यू अपॉन आर होता है ना, root three by two times of L ये आ जाएगा, ठीक है। तो उसको ऊपर ले आओ, कितना हो गया sixteen upon root three K, K को रख देंगे one upon four pi epsilon naught into Q upon L. तो क्या जाएगा ये फोर अपॉन रूट थ्री, तो कौन सा ऑप्शन मैच कर रहा है, ये सेकंड आ रहा है, ठीक है, फोर अपॉन रूट थ्री, क्योंकि यहाँ से फोर से सिक्सटीन कट जाएगा ना, four upon root three Q upon pi epsilon naught L ये बन जाएगा, ठीक है। चलो अब आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन पर। आइए थर्टी सेवन क्या कहता है आपसे, आपसे कह रहा है कि इस तरह बच्चों सारे चार्ज पार्टिकल रखे हुए हैं, ठीक है, ये चार चार्ज पार्टिकल है, plus Q plus Q minus Q minus Q, किन किन पॉइंट पर पोटेंशियल जीरो होगा ये आपको बताना है, कहां कहां जीरो होगा। तो बच्चों देखिए जैसे ए पॉइंट पे देखें, जितनी दूर यहाँ प्लस क्यू है उतनी दूर ये माइनस क्यू है, जितनी दूर ये प्लस क्यू है उतनी दूर ये माइनस क्यू ए से, तो ए पे पोटेंशियल क्या जाएगा जीरो। बी पे देखें, जितना ये प्लस क्यू दूर है उतना यहाँ से माइनस क्यू दूर है, जितना ये प्लस क्यू दूर है उतना यहाँ से माइनस क्यू दूर है, तो बी पे भी पोटेंशियल क्या आ गया जीरो, ठीक है। तो ए बी पे जीरो है। सी पे देखें, सी से भी देखो जितना ये प्लस क्यू दूर है उतना ये माइनस क्यू दूर है, जितना ये वाला प्लस क्यू दूर है उतना ये वाला माइनस क्यू दूर है, तो सी पर भी पोटेंशियल क्या बनेगा जीरो, ठीक है। तो ए बी सी पर तो जीरो आ रहा है, चलो डी पे नहीं आएगा जीरो, देखिए क्योंकि यहाँ पे जितना ये प्लस क्यू दूर है उधर से माइनस क्यू अलग दूर डिस्टेंस पर है, सेम नहीं है, जितना ये प्लस क्यू है ये माइनस क्यू की डिस्टेंस अलग है, तो क्या मतलब है कि डी पे जीरो नहीं आ रहा, किस पे ए बी सी पे जीरो आ रहे हैं, ठीक है। तो आंसर क्या आ जाएगा, फर्स्ट आ जाएगा थर्टी सेवन का, ओके। चलो अब देखें क्वेश्चन सेकंड थर्टी एट। थर्टी एट में आपसे कह रहा है कि एक इलेक्ट्रिक डायपोल है, ठीक है, इसको थर्टी डिग्री पे रखा हुआ है, इसको हमें एक्स्ट्रा सिक्सटी डिग्री घुमाना है, कितना वर्क डन करना पड़ेगा। तो वर्क डन का तो फॉर्मूला पता ही है आपको, खैर क्या होता है, W is equal to P ठीक है, W is equal to PE cos theta one minus cos theta two. तो थीटा वन कितना है 30 degree minus cos theta two कितना बन जाएगा 90, क्योंकि 30 पहले से था 60 आपने एक्स्ट्रा घुमा दिया 90 बन गया। ठीक है, cos 90 जीरो होता है, cos 30 की वैल्यू क्या होती है रूट थ्री बाई टू, तो यहां से आ जाएगा root three by two P. ठीक है, ये आ जाएगा आंसर। ठीक है, चलो आगे आते हैं क्वेश्चन नंबर 39 पे। 39 पे आए, देखो क्या कह रहा है 39, आर त्रिज्या के ठोस कुचालक गोला है, ठीक है, वीवो वोल्टेज बताना है, ठीक है, नॉन कंडक्टिंग स्फीयर है, इसके लिए वीवो का फॉर्मूला आपको जानते हैं, ग्राफ डायरेक्ट ये तो वेल नोन है, कौन सा आंसर आएगा थर्ड इसका ग्राफ आ जाएगा। ठीक है, तो अंदर वोल्टेज इस ग्राफ के अकॉर्डिंग वेरी करता है। चलो आते हैं क्वेश्चन नंबर 40 पे। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 40 पे आपसे तीन वर्ताकार चाप है, ठीक है, सर्कुलर आर्क है, रेडियस आर, हमें सेंटर बताना है इलेक्ट्रिक पोटेंशियल। तो बेटा देखो यहाँ पे इस चार्ज के जितने भी एलिमेंट्स हैं सारे सारे यहाँ से कितनी डिस्टेंस पर, रेडियस पे, मतलब उसको आप एज ए पॉइंट चार्ज मान सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि एवरी पार्टिकल से सबकी डिस्टेंस कितनी है आर है। ठीक है, तो यूं मान लो कि एक पॉइंट चार्ज यहाँ पे, एक यहाँ पे, एक यहाँ पे, सबका केवल आपको मैग्नीट्यूड देखना है यहाँ पे चार्ज की वैल्यू कितनी कितनी है, ये प्लस क्यू, ये माइनस टू क्यू और ये प्लस थ्री क्यू, तो टोटल मिला के चार्ज कितना बन गया थ्री एंड वन फोर, फोर में से टू गया, टू बचा टू क्यू। तो इस टू क्यू की वजह से जो पॉइंट चार्ज का फॉर्मूला तो लगा दो के क्यू अपॉन आर. ठीक है, तो क्या जाएगा K into two Q upon R, तो K into two Q upon R का यूज करेंगे आप इसमें, तो देख लो कौन सा आंसर बन रहा है, K into two Q upon R. ठीक है, तो V is equal to K into plus two Q upon R. ठीक है, तो K को रख देंगे one upon four pi epsilon naught, तो नीचे टू आ जाएगा, तो नीचे टू किसमें आ रहा है, ये आ रहा है। ठीक है, तो K को क्या रख देंगे one upon four pi epsilon naught. ठीक है, तो ये बन जाएगा रिजल्ट। चलो क्वेश्चन फोर्टी के बाद आए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन पे। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन क्या कह रहा है आपसे, देखिए थ्री चार्ज पार्टिकल है, ठीक है, जो कि एक दूसरे से बराबर सीमित दूरी पर रखे हैं, किसके अनुसार, एक समबाहु त्रिभुज के अनुसार रखे हैं, इक्विलेटरल ट्रायंगल के अकॉर्डिंग। ठीक है, मतलब इस तरह से अपन रखे हुए, तो आपसे कह रहा है निकाय की टोटल पोटेंशियल एनर्जी जीरो है, तो हमें यहाँ पे वैल्यू ऑफ एक्स बतानी है क्या होगी। ठीक है, तो यहाँ पे देखो इस तरह से ये थ्री पार्टिकल है, यहाँ पे क्यू है, ये टू क्यू और यहाँ पे ये है एक्स क्यू। ठीक है, ये सभी लेंथ मान लो वन वन लेंथ है, ये लेंथ सारी वन वन है। ठीक है, तो यहाँ से देखो टोटल पोटेंशियल जीरो करनी है, तो u is equal to क्या होगा यहाँ पे समेशन ऑफ सिग्मा क्यू करते हैं, summation of K Q upon K Q one Q two upon R, ये आप जानते ही हैं। ठीक है, तो जितने पॉसिबल पेयर बनेंगे, कितने बनेंगे पॉसिबल पेयर, तीन पेयर बनेंगे, एक इन दोनों का, एक इन दोनों का, एक इन दोनों का। इसको तो जीरो कर दिया। ठीक है, के कॉमन ले लिया मैंने, डिस्टेंस आर भी वन कॉमन ले ली, क्यू वन क्यू टू के पेयर बनाइए, तो इन दोनों का बनाएंगे कितना आएगा क्यू, और इसको मल्टीप्लाई करेंगे कितना आएगा टू क्यू स्क्वायर, टू क्यू स्क्वायर। एक इन दोनों को मल्टीप्लाई करिए, कितना आएगा एक्स क्यू स्क्वायर, ठीक है। एक इन दोनों मल्टीप्लाई करिए, कितना आएगा two x Q square, two x Q square. अब इसको जीरो करना है आपको, तो जीरो करना है तो क्यू बी स्क्वायर कॉमन लेके जीरो कर दें, तो जीरो इज इक्वल टू यहाँ पे क्या बचेगा, टू बचेगा, यहाँ बचेगा एक्स और यहाँ पे टू एक्स। तो ये टू उधर ले आओ, minus two is equal to कितना आएगा बेटा थ्री एक्स। तो एक्स इक्वल टू कितना आएगा minus of two by three, तो माइनस टू बाई थ्री किसमें ये रहा, तो x equal to minus two by three ये आ जाएगा इसका रिजल्ट। ओके, चलो अब आते हैं इस पे अगले क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर 42 पे। तो देखिए क्वेश्चन नंबर 42 क्या है, ये रहा क्वेश्चन 42। आप अगर 5 कूलम चार्ज को अपन 0.5 मीटर डिस्प्लेस कर रहे हैं, ठीक है, तो यहाँ पे work done by field is 10 joule, ठीक है, फील्ड का वर्क डन 10 जूल दिया हुआ है और दोनों के बीच पोटेंशियल डिफरेंस आपको निकालना है, ठीक है। तो यहाँ से हम देखें वर्क डन, सिंपल सी बात है, work done is equal to क्या होता है क्यू इंटू डेल्टा वी, ठीक है, W is equal to Q into delta V अपन करते हैं, ठीक है। तो वर्क डन हमें गिवन है कितना 10 जूल, 10 जूल, ठीक है। चार्ज कितना है 5 कूलम, डेल्टा वी निकालना है तो डेल्टा वी कितना आ गया 2 आ गया बस, तो आंसर क्या आएगा फर्स्ट, ठीक है, तो आ जाएगा इसका आंसर 2 वोल्ट, ये आ जाएगा डेल्टा वी की वैल्यू, ठीक है। चलो अब आते हैं इस पे अगले क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर 42 के बाद देखिए क्वेश्चन नंबर 43, 43 ये रहा। आपसे कह रहे हैं कई समविभव रेखा बता रखी है, ठीक है, कई सारी समविभव रेखाएं ए और बी बिंदुओं की तुलना करते हुए सबसे उचित कथन बताना है, कौन सा स्टेटमेंट बेटर है, Best है, ये आपको बताना है। तो जो देखिए यहाँ पे इधर इलेक्ट्रिक लाइन, तो सब जगह पोटेंशियल की बात करें, ये 5 वोल्ट की सरफेस है, ये 10 वोल्ट की, ये 15 वोल्ट की, 25 वोल्ट की, इधर गैप ज्यादा है उधर गैप कम है, ठीक है। हम यहाँ पे देखें इलेक्ट्रिक फील्ड, इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होता है देखिए बच्चों यहाँ पे delta V upon delta R, ठीक है, E is equal to, ये अपन जानते हैं E is equal to जो होता है मैग्नीट्यूड की बात कर रहे हैं, magnitude of E, E is equal to होता है delta V upon delta R, potential difference upon distance difference, ठीक है। तो डेल्टा वी तो सब में, सब में इसमें, इसमें इसके अंदर भी जो गैप है ये कितना है 10, यहाँ पे जो गैप आपको दिखा रखे हैं 5 वोल्ट, यहाँ पे ये गैप, ये ए और बी की बात करें ना इसमें, ये गैप कितना है 5 वोल्ट का, यहाँ भी गैप कितना है 5 वोल्ट का, इसको भूल जाओ, उसको ध्यान देने की जरूरत नहीं है कि हमें ए एंड बी कंपेयर करना है। तो ये जो गैप है वोल्टेज का है 5 वोल्ट का, ये भी 5 वोल्ट का है, तो डेल्टा वी तो सेम है, डेल्टा वी सेम है, तो यहाँ पे प्रोपोर्शनल टू क्या बन रहा है 1 अपॉन डेल्टा आर, ठीक है, E is proportional to 1 upon delta R, मतलब जहां पे डेल्टा आर, मतलब जहां पे गैप कम होगा वहां पे इलेक्ट्रिक फील्ड स्ट्रॉन्ग होगा। गैप कम कहां पर है, ए पे इतना सा गैप है, बी पे इतना बड़ा गैप है, ठीक है। तो इसलिए बच्चों यहाँ पे हम देख सकते हैं कौन सा इलेक्ट्रिक फील्ड ग्रेटर है, ए वाला, ई ए ग्रेटर देन क्या होगा ई बी, E A greater than E B, तो हम देखेंगे मतलब ए पर विद्युत क्षेत्र का परिमाण अधिक है, ठीक है। तो यहाँ पे या तो पहला आंसर आया, दूसरा क्योंकि फर्स्ट में कह रहा है कि मैग्नीट्यूड ए पे ग्रेटर है, सेकंड में भी कह रहा है। अब हमें इसकी डायरेक्शन देखनी है, इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन किधर होगी। अब इलेक्ट्रिक फील्ड हमेशा बच्चों क्या होता है, from high potential to low potential, ठीक है। तो यहाँ पे ए पॉइंट पे अपन देख रहे हैं, ए पॉइंट पर देखो यहाँ पे ये सरफेस, यहाँ पे देखो ये पाँच वोल्ट की सरफेस है, ये कितनी है फाइव वोल्ट की सरफेस, और सबसे लास्ट वाली कितनी है पच्चीस वोल्ट की। तो फील्ड की डायरेक्शन हमेशा क्या होती है, high potential to low potential. तो high potential to low potential करेंगे तो डायरेक्शन क्या आएगी, इस तरफ आएगी, ये high potential to low potential. तो ए पे जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो किधर है बेटा, टुवर्ड्स लेफ्ट। तो कौन सा आंसर आ गया, ये आ जाएगा इसका फर्स्ट, ठीक है। विद्युत क्षेत्र का बिंदु ए पर परिमाण अधिक है, मतलब मैग्नीट्यूड ग्रेटर है, और उसकी डायरेक्शन किधर है, बाईं ओर, टुवर्ड्स लेफ्ट है। ओके, ये अपन देख लिया। चलो अब आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 44। देखिए क्वेश्चन 44 आपसे क्या कह रहा है। तो बच्चों यहाँ पे देखो क्वेश्चन 44 में हम जानते हैं कह रहा है किस की को ऑन करेंगे तो चार्ज किधर फ्लो होगा। चार्ज हमेशा किधर फ्लो होता है, high potential to low potential. तो देखिए इस सरफेस पे चार्ज कितना आ रहा है, के क्यू अपॉन आर करिए, ठीक है। तो सरफेस पे चार्ज आएगा K Q upon R, potential value. इस पे निकाले potential K two Q upon two R, तो यहाँ भी टू से टू कट गया तो के क्यू अपॉन आर. तो इस पे ही potential K Q upon R, इस पे ही potential K Q upon R, तो दोनों पे ऑलरेडी पोटेंशियल सेम है, दोनों कनेक्ट करोगे चार्ज किधर भी फ्लो नहीं होगा। तो यहाँ पे प्रवाहित आवेश का मान कितना आएगा, शून्य, जीरो आएगा। फोर्थ आंसर इसका आएगा, ठीक है। चलो अब आगे देखते हैं इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन 45। देखिए क्वेश्चन 45 आपसे क्या कह रहा है, यहाँ पे आपसे कह रहा है कि यहाँ पे नेगेटिव चार्ज पार्टिकल को अपन रिलीज कर रहे हैं from rest in uniform electric field, ठीक है। यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड में एक नेगेटिव चार्ज पार्टिकल रिलीज किया जाए तो नेगेटिव चार्ज पार्टिकल हमेशा कहां जाता है, फोर्स कहां लगता है उस पर, इलेक्ट्रिक फील्ड के अपोजिट। तो इलेक्ट्रिक फील्ड के अपोजिट ये मूव करेगा, ठीक है। और इसकी जो पोटेंशियल एनर्जी है, पोटेंशियल एनर्जी बच्चों देखो हमेशा की टेंडेंसी आप जानते हैं किसी भी चीज की टेंडेंसी होती है अपने स्टेबिलिटी को इंक्रीज करने की, अपने स्थायित्व को इंक्रीज करने की इसकी टेंडेंसी होती है, ठीक है। और स्टेबिलिटी हमेशा जो इंक्रीज होती है कहां पे होती है, जहां पे सबसे इसकी स्मॉल पोटेंशियल एनर्जी हो। हमेशा बॉडी अपने आप इस तरह से मूव करती है कि वो अपने पोटेंशियल एनर्जी को डिक्रीज करना चाहती है, ठीक है। जैसे कोई मेरे हाथ में बॉडी है, इसको छोड़ूंगा, छोड़ते नीचे गिरेगी, नीचे क्यों जाए, नीचे जाएगी, इसका मतलब नीचे उसकी पोटेंशियल कम होगी, क्योंकि अभी ये ग्राउंड से कुछ हाइट पर है, छोड़ते से इसकी ग्राउंड पर से हाइट कम होती जाएगी और नीचे हाइट जीरो हो जाएगी। तो क्या मतलब है कि अपने आप कहां गई, जिधर पोटेंशियल एनर्जी कम थी। तो अपने आप कोई भी चार्ज पार्टिकल या कोई भी ऑब्जेक्ट अपने आप किधर मूव करता है, अपने आप हमेशा पोटेंशियल एनर्जी डिक्रीज करने के अकॉर्डिंग मूव करता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या आएगा इसमें, पोटेंशियल एनर्जी की बात कर रहा है, तो पोटेंशियल एनर्जी क्या होगी, decrease because charge moves against electric field, ठीक है, क्योंकि चार्ज नेगेटिव चार्ज है, इलेक्ट्रिक फील्ड के अपोजिट मूव करेगा, तो आंसर क्या आएगा इसका, थर्ड, ठीक है, थर्ड आएगा इसका आंसर। ओके, चलो अब आगे देखते हैं इसके अंदर नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 46। क्वेश्चन नंबर 46 ये कह रहा है आपसे, क्वेश्चन 46 पढ़िए।
आपसे कह रहा है कि ये बच्चों एक ड्रॉप है, इस पे पोटेंशियल 500 वोल्ट है, ठीक है। एट एक समान जो ड्रॉप है उनसे मिलकर एक बड़ी ड्रॉप बना रहे हैं, तो उस पे नया पोटेंशियल क्या होगा। तो जो बिग ड्रॉप पे जो न्यू पोटेंशियल होता है वी बिग की वैल्यू आपने पढ़ी होगी, एन ड्रॉप्स अगर मिलकर बिग ड्रॉप बना रही हैं तो n power two third of V small होता है, ठीक है। तो n power two third, n कितना है यहाँ पे एट, एट पावर टू थर्ड करेंगे, एट पावर टू थर्ड v, तो पहले यहाँ पे पावर वन थर्ड अप्लाई कर दो, वन थर्ड अप्लाई करेंगे टू हो जाएगा, फिर टू का स्क्वायर करेंगे फोर हो जाएगा, ठीक है, फोर we. तो वी हमें कितना दिया यहाँ पे, वी हमें देखा पांच सौ वोल्ट, तो फोर इंटू फाइव हंड्रेड करेंगे कितना जाएगा यहाँ पे टू थाउजेंड, टू थाउजेंड कौन सा आंसर, थर्ड, ये इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलो अब आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन पे। तो देखिए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन अपन देख रहे हैं, ये क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन। देखिए फोर्टी सेवन में आपसे क्या बोल रहा है यहाँ पे, इसमें एक इलेक्ट्रिक डायपोल है, ओ पॉइंट पे इस तरह से रखा है कि इसकी निरक्षीय रेखा पर जो इक्वेटोरियल लाइन है वाई एक्सिस के अनुदिश है, ठीक है, पर इसको इलेक्ट्रिक फील्ड है, तो इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन कहाँ बेटा, वाई एक्सिस के अनुदिश। देखो इस तरह से क्या कह रहा है, समझे इसको। यहाँ पे एक ये डाइपोल है, ठीक है, किसी भी पॉइंट पर यहाँ पे इस जगह वाई एक्सिस, वाई एक्सिस के अकॉर्डिंग है, ये इसके इक्वेटर है और ये एक्स एक्सिस हो गई है, ठीक है, एक्स एक्सिस, ये वाई एक्सिस, ठीक है। अब यहाँ पे इस भी किसी पॉइंट पर या कोई पॉइंट है, यहां से अगर इसको मिलाएं अपन, ठीक है, ये अगर कोई मिला रहे हैं, ये एंगल इसको आप कितना गिवन, अल्फा गिवन है, अल्फा गिवन है। अब यहाँ पे इस जगह जो इलेक्ट्रिक फील्ड है, इस इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन इस तरफ बोली गई है, इस तरफ, ये इलेक्ट्रिक फील्ड इस तरफ है, ठीक है, पॉजिटिव वाई एक्सिस के अलोंग, जो कि यहां से अपन देखें बेटा, यहाँ पे इस जगह, इस जगह से ये जो एंगल है, ये तो एंगल अल्फा ही खैर, यहां से ये एंगल कोई बन रहा है, ये सपोज ये एंगल पर फाई बन रहा है, तो इस फाई का मान कितना है, phi is equal to ninety minus alpha, कितना है ये नाइंटी माइनस अल्फा है, ये फाई की वैल्यू नाइंटी माइनस अल्फा, ठीक। अब यहां से अपन जानते हैं इसमें जो रिलेशन होता है tan phi is equal to, ये पढ़ा होगा आपने relation tan phi is equal to one by two tan theta, theta मतलब ये वाला एंगल, इसको हम थीटा बोलते हैं जनरली, तो one by two tan theta. अब यहाँ पे फाई हमें यहाँ पे किसकी वैल्यू निकालनी है, इस अल्फा की वैल्यू। तो यहाँ से आप देखें इसमें ये जो ये अल्फा है, थीटा की जगह यहाँ पे अल्फा लिया हुआ है। अब यहाँ पे हमें अल्फा की वैल्यू निकालनी है, तो फाई कितना है, नाइंटी माइनस अल्फा, इसको आप रख दें नाइंटी माइनस अल्फा, इसको रख देंगे नाइंटी माइनस अल्फा। अब यहाँ पे इसको नाइंटी माइनस अल्फा रख दिया बेटा, तो कॉट अल्फा बन जाएगा ये। टेन नाइंटी माइनस अल्फा क्या होता है, कॉट अल्फा, ठीक है, कॉट अल्फा ये रख दिया अपन ने कॉट अल्फा। अब कॉट अल्फा की वैल्यू क्या होती है, one upon tan alpha. Cot alpha को अपन वन अपॉन टेन अल्फा रख सकते हैं, तो वन अपॉन टेन अल्फा रख दिया इसको, और is equal to half tan alpha है, ठीक है। तो यहां से इसको दे लेगा टू को दे लेगा, तो two is equal to tan square अल्फा, तो tan alpha is equal to कितना हो गया, रूट टू। तो कौन सा ऑप्शन आ रहा है यहाँ पे, alpha is equal tan inverse root two, यहाँ पे सेकंड आंसर आ जाएगा इसका, ठीक है, ये बन जाएगा सेकंड। चलो आ कहते हैं क्वेश्चन नंबर 48 पर। क्वेश्चन नंबर 48 आपसे कह रहा है, देखिए क्वेश्चन नंबर 48। तो ये बच्चों क्वेश्चन नंबर 48 को अपन देखें, इसमें क्या हो रहा है, यहाँ पे आपसे क्या बोल रहा है कि यहाँ पे एक नेगेटिव चार्ज है, ठीक है, माइनस क्यू, इसको हम वन पोजीशन से लेकर टू पोजीशन तक, ठीक है, वन से लेकर टू, ये फर्स्ट पोजीशन है, यहाँ से सेकंड पोजीशन तक उसको हम रोटेट कर रहे हैं, ठीक है, वन से लेकर टू तक आपको उसको ले आना है, मतलब इस तरह से, यहाँ से इस तरह से इसको हम लेके जा रहे हैं इस पोजीशन पे ऐसे। तो हमें क्या करना है, वर्क डन निकालना है, ठीक है। तो work done is equal to W is equal to क्या होता है, डब्ल्यू वन से लेकर टू तक निकालना है, वन से लेकर टू तक ले आ रहे हैं। तो यहाँ पे क्या होता है, मूविंग चार्ज, मूविंग चार्ज कौन है यहाँ पे, माइनस क्यू, ठीक है, इनटू इनटू यहाँ पे V final minus V initial, V two minus V one, ये करना है आपको, ठीक है। तो यहाँ से minus Q minus Q V two minus V one करेंगे तो V two minus V one कितना है, यहाँ पे V two two point potential, तो देखो यहाँ पे के क्यू अपॉन डिस्टेंस, तो यहाँ से तक की डिस्टेंस कितनी है बेटा, ए है, ये डिस्टेंस ए है, फिर माइनस, ठीक है, अब के क्यू अपॉन डिस्टेंस, यहां से तक की डिस्टेंस कितनी है, थ्री है, थ्री ए। तो देखो अब यहाँ पे one minus one by three करेंगे तो one minus one by three कितना है, टू बाई थ्री, तो आगे माइनस लगी रहा है तो minus two by three, minus two by three K Q Q upon A, ये आएगा इसका आंसर, ठीक है। तो minus of two by three कौन सा आंसर है, ये रहा fourth answer, minus two by three K Q Q upon A, ये बन जाएगा रिजल्ट, ठीक है। चलो अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। देखिए अब अपन देख रहे हैं अगला क्वेश्चन, देखें क्या है अगला क्वेश्चन। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, क्वेश्चन नंबर 49, ये रहा क्वेश्चन नंबर 49। अब जो क्वेश्चन 49 में कह रहा है आपसे, हमने यहाँ पे स्विच को ऑन किया तो उसमें पोटेंशियल डिफरेंस पे क्या फर्क पड़ेगा ये बताना है। तो अभी मान लो अपन इसको ऑन नहीं कर रहे अभी, ठीक है, मतलब इसको अर्थिंग नहीं कर रहे, पहले देखें कितना पोटेंशियल आएगा यहाँ पे। देखिए यहाँ बच्चों V A minus V potential difference निकाल रहा हूं मैं, V A minus V B की वैल्यू कैसे निकालेंगे, देखिए V A minus V B, यहाँ पे V A minus V B potential difference V A minus V B की वैल्यू। तो ए पर जो पोटेंशियल बेटा, ए पर पहले ए पे लिखें, ए पे देखो पहले खुद की वजह से पोटेंशियल दो, यहाँ पे मान लो चार्ज बेटा Q1 है, इस पे चार्ज Q2 है, Q1 Q2 है, तो पहले ए पर पोटेंशियल निकाल रहे हैं खुद की वजह से, तो खुद की वजह से क्या होता है K Q1 upon R one, फिर निकालें बी की वजह से तो K Q2 upon R two, ठीक है, क्योंकि ए जो स्फीयर है वो बी के अंदर है, तो अंदर तो बी की वजह से अंदर सब जगह सरफेस के बराबर ही होता है, तो जितना बी की सरफेस पे होगा खुद का पोटेंशियल बी का उतना ही वो अंदर भी देगा, तो अंदर इतना पोटेंशियल देगा ए पर, ठीक है। फिर माइनस अब करें वीबी की वैल्यू, तो वीबी की वैल्यू पहले ए की देखें, ए की वजह से तो अंदर वाले स्फीयर की वजह से बी पे निकाल रहे हैं, तो इस पे चार्ज कितना है Q1, और यहां से बी की डिस्टेंस कितनी है R2 है, तो K Q one upon R two, ठीक है, फिर प्लस अब B के खुद की वजह से निकालेंगे B पर, तो K Q two upon R two, ठीक है। तो यहां से K Q two upon R two से K Q two upon R two cut गया, तो इसमें से आपने K Q वन कॉमन निकाल लो, तो क्या आया one upon R one minus one upon R two, ठीक है, ये आया पोटेंशियल डिफरेंस। अब आपसे कहा कि आपने इसको अर्थिंग कर दी, स्विच यहाँ पे ऑन कर दिया, तो अर्थिंग करने पे Q2 charge कहाँ चला जाएगा, अर्थ में, लेकिन उससे फर्क कुछ पड़ेगा नहीं पोटेंशियल डिफरेंस पे। क्यों? क्योंकि इस फॉर्मूले में कहीं Q2 आ ही नहीं रहा। तो अर्थिंग करने से भले चार्ज Q2 earthing में चला गया, अर्थ में चला गया है, लेकिन फिर भी पोटेंशियल डिफरेंस पे कोई फर्क नहीं पड़ा, ठीक है। तो पोटेंशियल डिफरेंस पहले भी V था, बाद में भी V रहेगा। ओके, चलो आगे आते हैं क्वेश्चन नंबर 50 पर। देखिए क्वेश्चन नंबर 50 क्या है, ये रहा क्वेश्चन नंबर 50, काफी अच्छा क्वेश्चन है अभी। देखिए 50 में आपसे कह रहा है कि आर रेडियस की एक रिंग है, वलय है, जिसमें चार्ज क्यू है, इसमें से डीएल अपने काट दिया तो केंद्र पर रिजल्टेंट इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होगा। तो जो, जो अपन ने यहाँ पे काटा था पोर्शन, वो काट के हटाएंगे तो उतना ही पोर्शन वो इलेक्ट्रिक फील्ड अपना लेके चला जाएगा, तो रिमेनिंग पोर्शन की वजह से अपनी सेंटर पे उतना ही आएगा। क्यों? क्योंकि कंप्लीट रिंग की वजह से सेंटर पे फील्ड कितना होता है, जीरो। सेंटर पे फील्ड जीरो होता है। तो यहां से हम देखें इस तरह से, यहाँ पे देख रहे हैं अपन, यहाँ पे ये छोटा सा पोर्शन है ये रिंग का, ठीक है, ये रिंग का छोटा सा पोर्शन है और इसकी वैल्यू कितनी है, डीएल है, डीएल इसकी लेंथ है। तो यहां से बेटा इस जगह आर रेडियस देखो, ये पूरा पोर्शन दिखा रहा है, इससे पोर्शन डीएल, ठीक है। तो यहाँ पे इस जगह ये इसकी जो डिस्टेंस आर है, यहाँ पे इसका इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होगा वो अपन देखें। तो पहले इसमें डी क्यू देखें, तो बेटा इसकी वजह से यहाँ पे जो इलेक्ट्रिक फील्ड है किधर होगा, इस तरफ, ये, ये आएगा ई। तो जो बाकी का जो पोर्शन रिंग का उसकी वजह से ई आएगा इस तरफ, ताकि नेट क्या बन जाएगा जीरो। तो जितना इसकी वजह से ई आ रहा है उतना ही रिमेनिंग पोर्शन की वजह से ई आएगा अपोजिट डायरेक्शन में, तो नेट क्या बनेगा जीरो। तो हमसे तो केवल ये पूछा है कि हटा दिया तो रिमेनिंग की वजह से क्या आएगा, तो इस ई की जो वैल्यू आएगी, ई की वैल्यू क्या आएगी, E is equal to K D Q upon R square, मतलब K Q upon R square था फील्ड, तो K D Q upon R square, तो K अपॉन आर स्क्वायर, के को तो चलो रख दो one upon four pi epsilon naught, ये रख दिया आर स्क्वायर, ठीक है। अब डी क्यू, डी क्यू अपन देखें बच्चों, पूरी जो लेंथ है कितनी है, two pi R, two pi R length पर चार्ज कितना है, क्यू, तो यूनिट लेंथ पे चार्ज क्या होगा, Q upon two pi R, किस पे, यूनिट लेंथ पे charge Q upon two pi R, ठीक है। तो डी एल लेंथ पे जो चार्ज आएगा वो आएगा Q upon two pi R into D L, ठीक है। डी एल लेंथ पे चार्ज क्या आएगा, Q upon two pi R को डी एल से मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। तो अब देख लो कौन सा आंसर आ रहा है, तो क्यू डी एल अपॉन नीचे कितना गया eight pi square R square, तो ये चौथा आंसर आ जाएगा, ये फोर्थ आंसर।
ठीक है, ऐसा में चलो अब आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 51 पे। तो देखिए क्वेश्चन नंबर 51 क्या कह रहा है आपसे, ये रहा क्वेश्चन 51, ए बी सी 3 पॉइंट्स हैं, यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड है, तो इन पे पोटेंशियल के बारे में बताना है। तो बच्चों इलेक्ट्रिक लाइंस हमेशा हम जानते हैं होती है हाई पोटेंशियल से लो पोटेंशियल, तो सबसे हाई पोटेंशियल कहां पर है, बी पर, उससे कम सी पर, उससे कम ए पर, क्योंकि लाइंस हमेशा किधर होती है high potential to low potential. तो बी पर यहाँ पे क्या होगा, मैक्सिमम, तो आंसर क्या जाएगा यहाँ पे फोर्थ। ठीक है, चलो आगे आए क्वेश्चन 51 के बाद क्वेश्चन नंबर 52। देखिए क्वेश्चन 52 में आपसे क्या बोल रहा है, यहाँ पे इस तरह से वोल्टेज गिवन है, x इक्वल टू वन पे निकालना है इलेक्ट्रिक फील्ड। तो यहाँ पे इसका देखिए E is equal to क्या होता है, minus D V upon D X, इससे निकाल लेंगे minus D V upon D X करके। तो बस कुछ नहीं करना, आप इसका डिफरेंशिएशन कर दो, कितना हो जाएगा इसका तो टेन एक्स, ठीक है, इसका हो जाएगा टेन, ठीक है। अब यहाँ पे x कितना रख देंगे वन, ठीक है। तो यहाँ पे देखो यहाँ पे x की वैल्यू यहाँ पे हमें वन दे रखी है, तो x वैल्यू वन रख देंगे तो वन टेन प्लस टेन कितना होगा ट्वेंटी, तो माइनस ट्वेंटी, तो माइनस ट्वेंटी कौन सा ऑप्शन है, ये फर्स्ट, ठीक है, ये माइनस ट्वेंटी ये आ जाएगा फर्स्ट आंसर। क्लियर। चलो आगे आते हैं इसमें क्वेश्चन 52 के बाद क्वेश्चन नंबर 53। देखिए क्वेश्चन 53 पे आए, क्या कह रहा है क्वेश्चन 53, ये रहा क्वेश्चन 53। आपसे कह रहा है कि if only force acting on electron is due to uniform electric field, केवल इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से फोर्स एक्ट हो रहा है, ठीक है, the electron moves with constant acceleration in opposite direction of electric field, सीधी सी बात है, ठीक है। विद्युत क्षेत्र में कोई इलेक्ट्रॉन आप रखोगे उस पर केवल इलेक्ट्रिक बल लगेगा तो इलेक्ट्रिक फोर्स कहाँ लगता है, हमेशा इलेक्ट्रिक फील्ड के अपोजिट इलेक्ट्रॉन पे, नेगेटिव पार्टिकल है क्योंकि, ठीक है, तो विद्युत क्षेत्र की दिशा में उसका मान क्या आएगा, नियत त्वरण, तो क्या आंसर आ जाएगा उसका फर्स्ट, तो 53 का फर्स्ट ही आ जाएगा रिजल्ट। ओके, चलो आगे आते हैं 53 के बाद नेक्स्ट क्वेश्चन 54 पे। देखिए 54 में आपसे क्या बोल रहा है, यहाँ पे इस तरह से ये इलेक्ट्रिक लाइंस दिखा रखी है, यहाँ पे ये टू पॉइंट्स है, ठीक है, एक पॉइंट यहाँ पर है इस जगह, एक पॉइंट यहाँ पर है, इनके बीच पोटेंशियल डिफरेंस आपको निकालना है क्या है, ठीक है। तो बच्चों पोटेंशियल डिफरेंस जैसे अपन जानते हैं E is equal to क्या होता है, delta V upon delta R, ठीक है, डेल्टा आर परपेंडिकुलर, मतलब दोनों पॉइंट्स के बीच परपेंडिकुलर डिस्टेंस, ठीक है। तो यहाँ से मतलब ये डिस्टेंस होती है डेल्टा आर है, ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस ई के अलोंग, ई के अलोंग जो डिस्टेंस है वो अलोंग ई जो उनके बीच में डिस्टेंस है डेल्टा आर है, ठीक है, डेल्टा आर परपेंडिकुलर, जो कि कितना आएगा डेल्टा आर परपेंडिकुलर बेटा यहाँ पे ये आएगा, ये डी दे रखी D cos sixty, D cos sixty, तो यहाँ रख दें डी कॉस सिक्सटी रख देंगे तो उसको तो मल्टीप्लाई करेंगे तो डेल्टा we क्या जाएगा ई डी कॉस सिक्सटी, तो ई डी कॉस सिक्सटी कौन सा आंसर है सेकंड, ये टिक कर लेंगे अपन। ओके चलो आगे आते हैं इसके अंदर अब क्वेश्चन नंबर 55 पे। क्वेश्चन नंबर 55 ये रहा, आपसे कह रहा है कि यहाँ पे क्वेश्चन में क्या कह रहा है बच्चों, देखो यहाँ पे देखो डायग्राम समझाऊं क्या कहना चाहता है आपको, ये ये क्वेश्चन कुछ इस तरह से कह रहा है आपसे, देखो यहाँ पे इस तरह से ये टू बॉल्स हैं, ठीक है, ये अपन ने इसको सस्पेंड कर रखा है यहाँ पे इस तरह से, यहाँ पे ठीक है। अब बेटा इसमें देखिए इनके बीच की जो टोटल डिस्टेंस है ये x है, ये टोटल डिस्टेंस x है, ये एंगल कितना आएगा, थीटा थीटा होंगे, ये एंगल भी थीटा, ये एंगल भी थीटा, ये एंगल थीटा थीटा है, ठीक है। अब ये एंगल थीटा है, इनकी ये लेंथ L, ये लेंथ L है, ये डिस्टेंस x जो है, ठीक है, इनिशियल डिस्टेंस d, d बोल लो x बोल लो, डिस्टेंस ये x, ये d बोल रहा है इसको x बोल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, x बोला गया। अब बेटा यहाँ पे इसमें ये जो हाफ डिस्टेंस है क्या हो जाएगी, x बाई टू, ये डिस्टेंस x बाई टू हो जाएगी, ठीक है। अब यहाँ पे इस पे जो फोर्स एक्ट होंगे कौन कौन से, एक तो यहाँ पे जो चार्ज है इसके जो कुलाम फोर्स लगेगा इधर, ये K Q square upon X square, ठीक है, और इस पे एक लग गया एम जी फोर्स, इनका mg फोर्स डाउन साइड में, और एक आएगा टेंशन फोर्स टी, ठीक है। तो यहाँ से बेटा इसमें ये थीटा है तो इधर से ये भी थीटा हो गया, थीटा तो इधर कितना है टी कॉस थीटा, इधर आएगा ये टी साइन थीटा। तो हम देखें इन इक्विलिब्रियम, इन इक्विलिब्रियम जो है साम्यावस्था में टी साइन थीटा किसको बैलेंस करेगा, K Q square upon X square को, टी कॉस थीटा बैलेंस करेगा एम जी को। तो इनको अगर अपन डिवाइड करें, मतलब T sine theta upon T cos theta करेंगे तो टी से टी कट जाएगा, तो tan theta is equal to कितना बना देखो यहाँ से, tan theta is equal to बनेगा यहाँ से, ये आ जाएगा K Q square upon K Q square upon M G X square. कैसे किया मैंने, यहाँ पे टी साइन थीटा को इसके बराबर कर दिया, टी कॉस थीटा को इसके बराबर कर दिया, फिर दोनों को डिवाइड किया तो tan theta is equal to आ गया K Q square upon M G X square. अब यहाँ से हम tan थीटा रखें तो tan थीटा तो एक राइट एंगल ट्रायंगल आपको दिख रहा है, तो tan theta is equal to क्या होता है, perpendicular upon base, perpendicular upon base इसके रूप फॉर्म में आएगा tan theta is equal to. तो यहाँ से अगर अपन देखें tan थीटा फाइंड करें, ठीक है, तो यहाँ से tan थीटा की वैल्यू क्या होगी देखो, तो चलो देखो tan थीटा की वैल्यू के लिए अपन यहाँ पे क्या सोचेंगे इसमें, देखिए ये आपको जो डिस्टेंस x दे रखी थी काफी length very very small, d less than less than l दे रखी ना, मतलब डिस्टेंस वेरी स्मॉल है, तो tan थीटा जो है नियरली sin थीटा के इक्वल होगा। तो यहाँ से तो मैं sin थीटा निकालूं, sin थीटा, sin थीटा कितना आएगा यहाँ से, sin theta is equal to बनेगा यहाँ से perpendicular upon hypotenuse means x upon two L, ठीक है, perpendicular upon hypotenuse x upon two L. तो sin थीटा जो है ये नियरली क्या होगा tan थीटा के इक्वल, तो उसको हम नियरली tan थीटा के इक्वल कर सकते हैं, nearly equal to tan sin theta. Sin theta कितना है x upon two L, tan theta is nearly equal to tan theta, tan theta is nearly equal to sin theta. तो यहाँ पे sin theta x upon two L यहाँ रख दिया मैंने, इज इक्वल टू क्या हो गया K Q square upon M G X square, ठीक है। तो यहाँ से देखो इस x को इधर ले आए तो x क्यूब, ये q स्क्वायर, तो q square is proportional to क्या है बेटा x क्यूब। आपसे कह रहा है कि अब यहाँ से चार्ज अगर लीकेज होना स्टार्ट हो जाए तो ये किस वेलोसिटी से पास आएंगी उसकी डिपेंडेंसी आपको बतानी है, मतलब डिस्टेंस x किस तरह से चेंज होगा। तो यहाँ से देखिए अब यहाँ से इसमें अगर मैं q निकालूं तो q is proportional to क्या आएगा x power three by two. अब यहाँ पे कर दें differentiation with respect to time, तो q का तो वन हो जाएगा, फिर dq अपॉन dt करेंगे, q का differentiation one, dq upon dt, ठीक है, तो प्रोपोर्शनल टू यहाँ पे करेंगे three by two x power half dx upon dt, ठीक है, तो पहले q का डिफरेंशिएशन 1 हो गया, d के अपॉन dt लिख दिया। ठीक है, x power three by two का differentiation three by two x power half d x upon d t लिख दिया अपन ने। अब यहाँ पे देखिए इसमें ये d q upon d t तो कांस्टेंट है, ठीक है, क्योंकि चार्ज जो है कांस्टेंट रेट से लीक हो रहा है। ठीक है, तो d q upon d constant है, तो यहाँ पे और ये x power half ये dx upon dt किसको शो करेगा, वेलोसिटी को, ये वेलोसिटी को, तो इसको इधर ले आए तो वेलोसिटी की डिपेंडेंसी क्या गई, velocity is proportional to x power minus half, velocity is proportional to x power minus half आ रही है, तो कौन सा आंसर आएगा, सेकंड। ठीक है, तो काफी अच्छा क्वेश्चन था, NEET में आ चुका है क्वेश्चन ये। ठीक है, चलो अब आगे देखें इसके अंदर नेक्स्ट क्वेश्चन 56। तो देखिए क्वेश्चन नंबर 56 को अपन देखें, क्वेश्चन नंबर 56 आगे आते हैं, क्वेश्चन 56 पे ये रहा क्वेश्चन 56 क्या कह रहा है आपसे, देखिए आपसे क्वेश्चन 46 56 में two similar very small conducting spheres हैं, इनके चार्ज 40 एंड माइनस ट्वेंटी है और सम डिस्टेंस पे रखे हुए हैं। ठीक है, अब यहाँ पे कह रहा है दोनों को टच करके वापस हम सेम डिस्टेंस पे रख दें तो फोर्स पे क्या इफेक्ट पड़ेगा। तो फोर्स जो होता है बेटा F is proportional to होता है Q1 Q2। ठीक है, Q1 Q2, तो F डैश यहाँ पे ratio of initial to final force, मतलब F1 upon F2 निकालना है, initial to final force, initial F1, तो इनिशियल में Q1 into Q2 कितना है, मल्टीप्लाई करो कितना आएगा 40 इंटू माइनस ट्वेंटी, मतलब माइनस ऑफ 800। ठीक है, फिर बाद में F2, F2 यहाँ पे दोनों को टच करेंगे, दोनों टच करने पे नेट चार्ज कितना हो गया 20। ठीक है, 40 एंड माइनस ट्वेंटी that is 20, दोनों पे हाफ हाफ डिवाइड हो जाएगा, मतलब 10 10 हो जाएगा दोनों पे 10 10, तो 10 इंटू 10 कितना हो गया 100। ठीक है, तो टच करने के बाद टोटल चार्ज हुआ 20, दोनों पे इक्वल इक्वल डिवाइड हो गया, मतलब 10 10 के फॉर्म में, तो क्या आ गया माइनस एट बाई वन, मतलब इसका जो मैग्नीट्यूड है एट बाई वन हो जाएगा, तो एट बाई वन किसमें, फर्स्ट ऑप्शन में। ठीक है, तो आ जाएगा आंसर एट बाई वन। क्लियर। चलो अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 57 पे। आइए क्वेश्चन 57 पे ये रहा क्वेश्चन 57 में आपसे कह रहा है कि कौन सा परिणामी आवेश अधिकतम है, कौन सा मैक्सिमम चार्ज, ये बताना है आपको। तो आपको ऐसा क्वेश्चन पहले भी आया था, यहाँ पर देखा था बच्चों चार्ज प्रोपोर्शनल टू आता है फ्लक्स के equal, means number of lines के इक्वल। ठीक है, कितनी लाइंस इन है या कितनी लाइंस आउट है उसके अकॉर्डिंग। तो हमें यहाँ पे देखना है, देखिए इस फर्स्ट थर्ड वाले केस में सारी की सारी लाइंस यहाँ से इमिट हो रही हैं, कितनी निकल रही है 4 4 8, 8 लाइंस यहाँ से इमिट हो रही हैं, तो इसका चार्ज है 8 लाइंस के करस्पॉन्डिंग। यहाँ पे देखिए इसमें चार लाइनें निकल रही हैं, चार लाइनें इसमें इंसर्ट कर रही हैं, तो इसका नेट चार्ज कितना है जीरो है। ठीक है, यहाँ पे 6 लाइंस इमिट हो रही हैं, 4 लाइंस आ रही हैं, तो नेट चार्ज यहाँ पे 2 के करस्पॉन्डिंग है। तो सबसे ज्यादा चार्ज किस पर आ रहा है, थर्ड वाले पे। ठीक है, तो आंसर आएगा थर्ड, केवल थर्ड ओनली आ जाएगा। ठीक है, चलो अब आगे देखिए उसका नेक्स्ट क्वेश्चन 58।
58 में आपसे बोला गया कि यहाँ पे if a charge body is moving on a parabolic path then it will produce, parabolic path move कर रही है, से कर्व पाथ मूव कर रही है, तो उसकी वेलोसिटी हम देख रहे हैं कंटिन्यू चेंज हो रही है, ठीक, क्योंकि कर्वेचर पाथ है तो वेलोसिटी वेरिएबल है, ठीक है, मींस एक्सेलरेशन प्रेजेंट है इसमें, और जब भी किसी में त्वरण उपस्थित होता है चार्ज में तो वो तीनों प्रेजेंट उत्पन्न करेगा, ई वेक्टर, बी वेक्टर तथा चुंबकीय तरंगे, विद्युत चुंबकीय तरंगे। तो आंसर क्या जाएगा इसका, फोर्थ, ठीक है। चलो आगे देखें 59 पे, क्वेश्चन नंबर 59 में आपसे कह रहा है कि y की वैल्यू क्या होगी जब इसको क्रॉस कर जाता है उस टाइम डिफ्लेक्शन y कितना है, ये निकालना है आपको। तो देखो भाई यहाँ पे ये देखिए x डायरेक्शन फोर्स कहाँ लगेगा, केवल y डायरेक्शन में, जो यहाँ पे इस पे चार्ज पार्टिकल पे फोर्स लगेगा ये केवल कहाँ लगेगा, y डायरेक्शन में फोर्स लगेगा इस पे y डायरेक्शन में, ठीक है। तो इसका त्वरण कितना होगा, acceleration a is equal to q E by m, ठीक है, इस डायरेक्शन में, और इसका इस डायरेक्शन में एक्सेलरेशन कितना है बेटा, इसका जीरो है, ठीक है। तो इस डायरेक्शन में इसका एक्सेलरेशन जीरो है, केवल वाई डायरेक्शन में एक्सेलरेशन लग रहा है, तो इसलिए एक्स डायरेक्शन में इसकी स्पीड क्या होगी, कांस्टेंट। तो डिस्टेंस इज इक्वल टू, जो डिस्टेंस एल इसने ट्रेवल करी, डिस्टेंस इज इक्वल टू क्या आएगा, speed into time, speed into time मतलब vx into time t। तो ये हो गया। तो यहां से अगर मैं निकालना चाहूं t की वैल्यू, तो t इज इक्वल टू क्या आएगा बेटा, L अपॉन vx। ये पता चल गया मेरे को कि इसको क्रॉस करने में कितना टाइम लगा। अब देखिए y निकालना है आपको, तो y के लिए इक्वेशन ऑफ मोशन लगाएंगे, सेकंड इक्वेशन ऑफ मोशन लगा दें, क्योंकि यहाँ पे इनिशियल में y वेलोसिटी कितनी है बेटा, जीरो है, यहाँ पे इनिशियल डायरेक्शन में y वेलोसिटी जीरो है, फाइनल निकालनी है तो y is equal to क्या हो जाएगा, ये ut plus half a t square जो अपन अप्लाई करते हैं, ठीक है, इसको अप्लाई कर रहा हूं मैं, तो u तो कितना इनिशियल डायरेक्शन में y डायरेक्शन में जीरो है, u तो जीरो है, हाफ, ठीक है, a, a को रख दिया अपन ने q e by m, ठीक है, एंड टाइम, टाइम कितना था, l upon v x, L upon v x का स्क्वायर। तो देखो कौन सा आंसर है, Q E L square upon two M V X square, ये आंसर आ जाएगा ये, ठीक है, Q E L square upon two M V X square, ठीक है, ऐसे कर सकते हैं सॉल्व इसको। चलो आगे आते हैं लास्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर 60 पे। तो देखिए पेपर का लास्ट क्वेश्चन अपन देखे जा रहे हैं, क्वेश्चन नंबर 60, ये रहा क्वेश्चन नंबर 60, ये रहा आपकी स्क्रीन पर। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर 60, देखिए यहाँ पे ये कई सारे चार्ज पार्टिकल रखे हुए हैं, ठीक है, इनफाइनाइट चार्ज पार्टिकल है, इन सभी की वजह से इस क्यू पार्टिकल पे आपको नेट फोर्स निकालना है, ठीक है। तो नेट फोर्स फाइंड करने के लिए अपन देखें यहाँ पे F is equal to, F is equal to, ठीक है, जितने भी चार्ज पार्टिकल हैं सारे Q Q Q पार्टिकल हैं, इस पे Q पे निकालना है। तो क्या होता है formula, K Q upon R square. तो एवरी कॉम्बिनेशन के लिए K Q Q तो सेम है, डिस्टेंस अलग अलग है, तो एक बार डिस्टेंस 1 है तो 1 का स्क्वायर, एक बार डिस्टेंस 2 है 2 का स्क्वायर, ठीक है, ठीक है, एक बार डिस्टेंस फोर है तो फोर का स्क्वायर ऐसे करते जाएंगे। ठीक है, अब बच्चों यहाँ पे इसमें रख दें के, के तो कितना है nine into ten power nine, okay. Capital Q कितना है यहाँ पे वन कूलाम, स्मॉल क्यू कितना है यहाँ पे वन माइक्रो कूलाम, येलो रख दिया। अब यहाँ पे ये one plus one by four plus one by sixteen, ठीक है, ये हम देख रहे हैं क्या बन रही है, इनफाइनाइट जीपी बन रही है। इनफाइनाइट जीपी, इनफाइनाइट जीपी का जो सम होता है क्या होता है, A upon one minus R. ठीक है, तो पहले चलो उसको देख लें बाहर कितना है, nine into ten power three है बाहर तो, ठीक है, A upon one minus R, A मतलब first element upon one minus R, R मतलब second element upon first element का जो रेशियो है ये वन बाई फोर, ठीक है, वन बाई फोर, तो कितना होगा one minus one by four, three by four हो गया, तो ऊपर जाके फोर बाई थ्री हो जाएगा, तो फोर बाई थ्री को नाइन से मल्टीप्लाई करेंगे ट्वेल्व हो जाएगा, ये twelve into ten power three newton. तो कौन सा आंसर आ गया, ट्वेल्व थाउजेंड न्यूटन ये आ जाएगा। ठीक है, तो इस टाइप से अपन ने पेपर के सारे क्वेश्चन सॉल्व कर लिए, काफी अच्छा पेपर था। ठीक है, तो चलो आशा करता हूँ पेपर आपका अच्छा गया होगा। ठीक है, ठीक है, कुछ क्वेश्चन मिस्टेक हो भी जाए कोई भी दिक्कत नहीं है, लेकिन उनको आप दोबारा देखिए क्या मिस्टेक करी आपने। ठीक है, चलो और अपने आप को इंप्रूव करो। ओके, फिर मिलते हैं। Okay, good bye.